Hello hello hello, good evening good evening good evening good evening good evening good evening. क्या हाल चाल बच्चा लोग, क्या हाल चाल? क्या आप सभी को मेरी आवाज आ रही है? क्या आप सभी को मेरी आवाज आ रही है? अगर आ रही है तो एक बार जल्दी से बता दीजिए। अगर आप सभी लोग मुझे सुन पा रहे हैं तो बता दीजिए कि हाँ सर हम आपको सुन पा रहे हैं। फटाफट फटाफट एक बार मुझे बता दीजिए कि आप सभी को मेरी आवाज आ रही है, क्या आप सभी को मेरी आवाज आ रही है? Hello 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 hello, yes sir yes sir yes sir, आवाज आ रही है। तो चलिए अब क्या मैं आप सभी लोगों को दिखाई दे रहा हूं? क्या मैं आप सभी लोगों को दिखाई दे रहा हूं? अगर दिखाई दे रहा हूं तो जल्दी से बता दीजिए। Good evening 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 good evening. जल्दी से बता दीजिए क्या आप सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, क्या आप सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, क्या आप सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं? जल्दी से एक बार बता दीजिए मुझे, क्या आप सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं? हाँ तो ठीक है सर, आप लोग मुझे देख पा रहे हैं, आप लोग मुझे देख पा रहे हैं। एस बी गैमर आ चुके हैं हमारे साथ, सत्यम, चिंता देवी, प्रतीक, रॉकस्टार, संदीप, अक्षिता, ओम प्रभाकर, संजय, सुनील, रौनक, सुमित, आ, सुकीत, चिंता देवी, सभी लोग आ चुके हैं, सभी लोग आ चुके हैं। तो चलिए भाई आ जाइए, आ जाइए। आज हम अपने class 8 physics का जो अगला चैप्टर है, या हम कहें दूसरा चैप्टर, इस Pariksha Abhyas सीरीज का दूसरा चैप्टर जो कि आज हम पढ़ने वाले हैं, उस चैप्टर का नाम है chemical effect of electric current. तो संजय मिश्रा जी भी हमारे पास, सौम्या है, सृष्टि है हमारे पास, हमारे साथ संदीप हैं, अर्पित हैं, पीडब्ल्यू के पीवियंस हैं। Hello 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 hello, good evening good evening good evening good evening good evening. तो पहली बात तो भैया ये बताओ क्या हालचाल आप लोगों के, क्या हालचाल आप लोगों के, कैसे हो आप सभी लोग? पहले तो थोड़ा अपने बारे में बताओ, हाय हेलो हो गया है, अब ये बताओ कैसे हो, कैसा रहा आपका ये दिन, कुछ खाया पिया कि नहीं, या फिर बस ऐसे ही पढ़ाई किए जा रहे हो, सुबह से पढ़ाई किए जा रहे हो, हैं? अपना ख्याल रख रहे हो कि नहीं? फाइन फाइन, आप लोग सब बढ़िया हैं, आप लोग सब बढ़िया हैं। खाना वाना खाया, खाना वाना खाया, एनर्जी है आपके अंदर? खाना वाना खाया है, एनर्जी है कि नहीं? वरना पता चले कि लेक्चर के बीच में ही आपको भूख लगने लगे, लेक्चर के बीच में आपको प्यास लगने लगे, आप कहें कि सर जी थक गए हैं, सर जी थक गए हैं, पढ़ पढ़ के थक गए सर, आप पढ़ा रहे हैं तो पता नहीं आप थके होंगे कि नहीं, पर हम लोग तो थक गए हैं। तो ऐसा तो नहीं होगा ना कुछ? एनर्जी है आपके अंदर, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी है, ज्यादा नहीं आपकी एनर्जी कंज्यूम करेंगे, बस थोड़ा बहुत इतना सा एनर्जी ले लेंगे आपके दिन का, है ना। तो विच एनर्जी भाई, एनर्जी वही जो पढ़ने के लिए चाहिए यहाँ पर, और कोई एनर्जी तो मुझे नहीं लगता है यहाँ पर चाहिए। मैं एकदम बढ़िया हूँ, आप लोग मुझे देख पा रहे हैं, और आप लोगों के सामने जैसे ही आया मेरा जो एनर्जी का लेवल है वो जस्ट डबल हो गया है। मैं एकदम फिट एंड फाइन हूँ, एकदम बढ़िया हूँ, एकदम झकास हूँ, एकदम झकास। तो आज हम लोग ये पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आज हम पढ़ने वाले हैं chemical effects of electric current and I hope कि आप सभी लोगों ने ये चैप्टर पढ़ा है। तो एक बार जरा मुझे जल्दी से चैट बॉक्स में बता दो किस किस ने ये चैप्टर पढ़ा है, किस किस ने ये चैप्टर पढ़ा है। आकाश नाम ले लिया हमने आपका, तो किस किस ने ये चैप्टर पढ़ा है एक बार जरा मुझे बताओ कि हाँ भैया ये चैप्टर आप लोगों ने पढ़ा है कि नहीं, या पहली बार देख रहे हो कि अच्छा इस नाम का भी कोई चैप्टर है हमारे कक्षा आठवीं में। पढ़ा है, पढ़ा है, पढ़ा है, पढ़ा है, मैंने पढ़ा है, मैंने पढ़ा है, मैंने पढ़ा है, मैंने पढ़ा है, उमंग में पढ़ा है, उमंग में पढ़ा है, उमंग में पढ़ा है, उमंग में पढ़ा है। ओके, आपने चैप्टर रीड किया है, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, सब लोगों ने पढ़ा है। तो अगर आपने पढ़ा है तो I hope कि आप लोगों को इस चैप्टर से रिलेटेड बहुत सारी चीजें आती होंगी। हाँ, मैं ऐसा सोच सकता हूं, ऐसा क्या एज्यूम करूं या सच्चाई है? जल्दी कराइए, बिल्कुल जल्दी कराएँगे गोलू भाई, एकदम जल्दीबाजी वाली ट्रेन होती है ना, थोड़ा वो जल्दी पहुँच जाती है तो समझ नहीं आता है। तो थोड़ा और भी आपके जो दोस्त मित्र यार हैं उनका इंतजार कर रहे हैं कि वो लोग भी आ जाएँ तो फिर शुरुआत कर देंगे एक बार, है ना, फटाफट शुरुआत कर देंगे। तो भाई जल्दी से सब लोग आ जाइए, है ना, जल्दी से इंतजार कर रहे हैं, ज्वाइन हो जाए सब लोग। तो फिर आप लोगों को भैया आता है चैप्टर आता है, हाँ ये सच्चाई है कि आपको चैप्टर आता है, और वो हम कैसे भरोसा करें, कैसे भरोसा करूँ मैं, मैं कैसे भरोसा करूँ कि आपको चीजें आती हैं? तो भरोसा मैं तभी कर सकता हूँ जब मुझे प्रूफ मिलेगा, और प्रूफ कैसे मिलेगा तो वो मेरी जिम्मेदारी है, प्रूफ मैं आपसे ले सकता हूँ। मैं प्रूफ आप लोगों से ले सकता हूँ, तो आपसे जो चीजें मैं पत-, पूछूँ वो आपको बताना है, आपसे मैं जो चीजें पूछूँ वो आपको बताना है। तो चलिए स्टार्ट कर दें with your permission guys. How's the जोश, हाउस द जोश, जोश कैसा है आपके अंदर? अगर आप लोगों की परमिशन हो तो स्टार्ट करते हैं, विद योर परमिशन स्टार्ट करते हैं। और जो लोग मुझे नहीं जानते उनको मैं बता दूँ, मेरा नाम है आलोक चौबे, आप सभी का दोस्त, आपका होस्ट और physics मेंटोर। और जो यहाँ पर पहले से हैं और जो पहली बार आए हैं उन सभी बच्चों का स्वागत करता हूँ मैं उनके अपने प्यारे से चैनल PW Little Champs पर, जहाँ पर हम लोगों ने Pariksha Abhyas सीरीज स्टार्ट कर दी है। Pariksha Abhyas यानी आपका परीक्षा आ रही है उसका अभ्यास करवाएँगे भाई। तो चलिए भाई, आप लोगों ने परमिशन दे दी है और आप लोग काफी एक्साइटेड हैं, तो आज की क्लास में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। चैप्टर का नाम है chemical effect of electric current. Electric current, अब जो electric current वाला जो टॉपिक है आप लोगों ने क्लास सेवेंथ में पढ़ा होगा। तो भैया हमको पूरा हंड्रेड परसेंट भरोसा है आप लोगों पे, हमको दो सौ परसेंट भरोसा है कि आप लोग भूल गए होंगे। आप लोगों ने क्लास सेवेंथ में जो पढ़ा होगा, आलोक सक्सेना जी आपने जो पढ़ा होगा क्लास सेवेंथ में वो भूल गए होंगे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना पहले आपको वो इलेक्ट्रिसिटी वाला जो पोर्शन है वो थोड़ा सा रिवाइज करवा दिया जाए, है ना। मुदित भारद्वाज पूछो मेरे भाई क्या क्वेश्चन है, तो आपको वो थोड़ा सा रिवाइज करवा दिया जाए इलेक्ट्रिसिटी वाला पोर्शन, एंड then उसके बाद हम इस चैप्टर में एंटर करेंगे। तो कैसा रहेगा, आपको एक के साथ दो दो, यानी दो दो लड्डू आपको मिलेंगे। आप एक लड्डू सोच के आए थे और अब आपको दोनों लड्डू मिलेंगे, दो दो लड्डू मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए आपको बताते हैं। तो हम लोग आज डिस्कस करेंगे how electricity flow, chemical effect of electric current क्या होता है एंड इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होता है। ये हमारे आज के इस क्लास के तीन टॉपिक, तीन मुद्दे होने वाले हैं, ठीक है। चलो भैया ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो आप मुझे बताइए कि इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होने के लिए किन-किन मटेरियल्स की जरूरत होती है। जल्दी से मुझे बताइए कि अगर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करवाना है तो किन-किन चीजों की आवश्यकता होती है, किन किन चीजों की आवश्यकता होती है। अगर करंट फ्लो होना है, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होना है तो किन किन चीजों की आवश्यकता होती है। थंबनेल रॉन्ग लग गया है, कोई बात नहीं, उसको ठीक करवा दिया जाएगा, उसको ठीक करवा दिया जाएगा। चैप्टर का नाम है chemical effect of electric current. Chemical effect of electric current पढ़ने वाले हैं तो बिल्कुल आप लोग घबराइए नहीं, लाइट चैप्टर भी हम लोग पढ़ेंगे, लाइट चैप्टर भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो किन किन चीजों की, वायर्स की जरूरत होती है, conductor, insulator, switch, conductor, source of energy, source of energy, Alok Saxena मेरे भाई, हाई फाई, हाई फाई, बिल्कुल सही बोला है आपने। तो सबसे पहले हमको जरूरत पड़ती है सोर्स ऑफ एनर्जी की, यानी एक ऐसा सोर्स जो कि एनर्जी प्रोवाइड करे, ठीक है। तो ये क्या है आपका source of energy, source of energy, energy का सोर्स चाहिए, यानी इलेक्ट्रिसिटी का मतलब क्या है? इलेक्ट्रिसिटी का मतलब है एक टाइप का एनर्जी जो कि एक जगह से दूसरी जगह फ्लो होके जा रहा है, फ्लो होके जा रहा है। तो सबसे पहले तो हमको चाहिए एक सोर्स ऑफ एनर्जी, और उसके अलावा हमें क्या चाहिए? अच्छा भैया आप लोग हैं, आपको स्कूल जाना है, स्कूल जाना है तो आप लोगों को क्या चाहिए? बस कहां पर चलती है? बस चलती है रास्ते पर, रास्ते पर चलती है, यानी इस एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने के लिए भी कुछ चाहिए, यानी रास्ता चाहिए, पाथ चाहिए। और वो पाथ कहां से मिलता है? तो वायर्स के थ्रू मिलता है पाथ। यानी यहां से इस एनर्जी सोर्स से एनर्जी इस वायर से होते हुए कहां पर पहुंचती है? वो पहुंचती है एक आपके मंजिल तक, या हम कहें कहां पर, आपके इंडिकेटर तक। क्योंकि हमें पता कैसे चलेगा भाई, पता कैसे चलेगा कि करंट फ्लो हो रहा है कि नहीं, हमें पता कैसे चलेगा इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रहा है कि नहीं, तो पता चलेगा इंडिकेटर से। अगर बल्ब ग्लो किया तो करंट फ्लो हो रहा है, अगर हॉर्न बजा तो करंट फ्लो हो रहा है। तो ये होती हैं आपकी कुछ बेसिक सी चीजें, जैसे कि सोर्स ऑफ एनर्जी चाहिए आपको, वायर चाहिए, और आपको चाहिए कुछ इंडिकेटर जो कि बल्ब हो सकता है। अरे प्रशांत मेरे भाई, हाय गुरुजी कैसे हो? मैं एकदम बढ़िया हूं। आ, Meena Devi, Hrithik sir I think physics नहीं पढ़ाते हैं, ऋतिक सर मैथ पढ़ाते हैं, वो मैथ की क्लास में आपको मिलेंगे, है ना। मैं एकदम बढ़िया हूं, है ना। तो देखिए आपको सोर्स ऑफ एनर्जी चाहिए, आपको वायर चाहिए, इंडिकेटर चाहिए, इससे पता चल जाएगा कि किसी सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है कि नहीं, है ना। और, और एक आपको एक सिचुएशन देता हूं, सिचुएशन देता हूं, आपको सुनना है, समझना है और फिर आंसर देना है, है ना। सुनना है, समझना है और फिर आंसर देना है, और फिर देखो कि भैया वो आप आंसर दे पाओगे कि नहीं। थोड़ा सा लॉजिकल सवाल है, लॉजिकल सवाल है थोड़ा सा।
ये आपका घर है और ये आपका स्कूल है, ये आपका घर है, ये आपका स्कूल है। घर से स्कूल जाना है, ठीक है, ये आपका घर है, ये आपका स्कूल है और आपको अपने घर से स्कूल जाना है, तो आप जा रहे हैं, आप जा रहे हैं बच्चों, पर क्या है कि आपके घर से स्कूल जाते हैं तो रास्ते में एक ब्रिज आता है, रास्ते में एक ब्रिज आता है और वो ब्रिज आपको पार करके जाना होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना होता है, जब घर से स्कूल जाना होता है तो एक ब्रिज आता है, आपको वो ब्रिज पार करके आपको अपने स्कूल जाना होता है, ठीक है। और इस ब्रिज के नीचे नदी है जहां पर ढेर सारे, ढेर सारे क्रोकोडाइल हैं, ढेर सारे क्रोकोडाइल हैं, ठीक है। अब ये बताओ, अगर कभी ये ब्रिज टूट जाए तो आप लोग स्कूल जाओगे? आप लोग स्कूल जाओगे? आप लोग स्कूल जाओगे? आप लोग स्कूल जाओगे? No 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 no. पर आप लोगों ने एक बात जरूर सुनी होगी, आपके जो घर में बड़े बुजुर्ग पापा जी, मामा जी, नाना जी, दादाजी रहते हैं, ये हमेशा कहते हैं कि हम लोग तो भाई अपने जमाने में हम लोग नदी तैर के जाते थे, नदी तैर के स्कूल जाते थे। तो एक सिंपल सा सवाल, अरे नदी के पार वाले स्कूल में जाना ही क्यों होता था? नदी के इस पार वाले स्कूल में एडमिशन ले लेना चाहिए था, हैं? नदी के पार जाते थे हम, क्रॉस करके स्कूल जाते थे। तो सवाल है, आप लोग पूछ लीजिएगा, अरे पापा जी आप नदी के पार वाले स्कूल में एडमिशन ही क्यों करवाए, आप इधर वाले स्कूल में एडमिशन करवा लेते, यहां जाते, आप फालतू में जाते होंगे, फिर कपड़ा गीला हो गया, फिर दूसरा कपड़ा पहनो, है समय लगता है। तो यहां पर क्या चाहिए, पूरा एक कंप्लीट रास्ता चाहिए। अगर करंट को फ्लो होना है, यानी आपको घर से स्कूल जाना है, तो जो रास्ता है वो कैसा चाहिए, कंप्लीट चाहिए, कहीं पर भी ब्रेक नहीं होना चाहिए। कंप्लीट रोड होगा, कंप्लीट रोड होगा तभी आप लोग अपने घर से स्कूल जा पाएंगे। उसी प्रकार से अगर जो सर्किट है, सर्किट का मतलब क्या होता है जरा बताओगे? सर्किट, सर्किट का मतलब क्या होता है? अगर नदी के स्कूल इधर ना हो तो घर उधर ले लें नदी के उस साइड, बहुत सिंपल है गायत्री जी। और ये बताओ, ये बताओ, ये क्या बताओ, सवाल अभी आपसे एक पूछे हैं, सवाल अभी आपसे एक पूछे हैं, क्या सवाल पूछे हैं? सर्किट क्या होता है? Circuit. Good evening, good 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 evening बच्चा लोग। चलिए जल्दी से बताइए इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है? इलेक्ट्रिक सर्किट, इलेक्ट्रिक सर्किट जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है, यानी एक ऐसा रास्ता, एक ऐसा पाथ जहां पर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है, बिल्कुल सही बात है। और रास्ता कैसा होना चाहिए? कंप्लीट। तो जो सर्किट है वो भी कैसा होना चाहिए? कंप्लीट। और एक कंप्लीट सर्किट को कहा जाता है क्लोज्ड सर्किट। एक कंप्लीट सर्किट को कहा जाता है क्लोज्ड सर्किट। और एक क्लोज्ड सर्किट में बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे कि ये एक इलेक्ट्रिक सोर्स, एनर्जी सोर्स, ये हो गया बैटरी, यहां पर एक हो गया स्विच, स्विच के बाद क्या हो गया, इसमें हो गया एक बल्ब। ये कुछ चीजें होती हैं जो कि एक बेसिक से, बेसिक से एक इलेक्ट्रिक सर्किट में होती हैं, ठीक है। ये एक इलेक्ट्रिक सर्किट है, ये क्लोज्ड है, ये क्लोज्ड है और ये कंटिन्यूअस है, क्लोज्ड पाथ है। अगर रास्ता क्लोज होगा, रास्ता कंप्लीट होगा, तभी एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, है ना, तभी हम एक जगह से जा सकते हैं। अगर डेफिनेशन नहीं पता है तो डेफिनेशन कोई लिख के बताएगा क्या? Nancy Kashyap, a path through which electricity flow. Nancy Kashyap ने एकदम सही कहा है। सर बल्ब ही है पक्का? हाँ यार बल्ब ही है पक्का, बल्ब का ऐसे ही बनाते हैं, ऐसे ही बनाते हैं, ऐसे कंफ्यूज मत करो यार, ऐसे ही बनाते हैं। Circuit is a combination of switch, indicator and wire. हम कह सकते हैं circuit is a closed continuous path in which electric current flow easily. Okay, तो समझ में आ गया होगा आपको कि करंट फ्लो होने के लिए आपको सोर्स चाहिए, एनर्जी सोर्स, आपको वायर चाहिए, आपको इंडिकेटर चाहिए, and electricity always in a closed path, क्योंकि हम कंप्लीट रास्ते पर ही चल सकते हैं। अगर रास्ता टूटा हो तो हम नहीं जा सकते हैं कहीं पर। अब अगर बात करते हैं कि जो वायर है, जो वायर है वो वायर हम वायर ही क्यों यूज कर रहे हैं, हम लकड़ी का टुकड़ा क्यों यूज नहीं कर ले रहे हैं, प्लास्टिक की बोतल क्यों यूज कर, नहीं कर ले रहे हैं, कोई मुझे बताएगा? सर्किट बेटा डिफाइन किया ना, सर्किट मैंने, सर्किट अभी मैंने डिफाइन किया। सर्किट का अगर आप कहें तो मैं डेफिनेशन लिख देता हूं, इलेक्ट्रिक सर्किट इज अ, चलो डेफिनेशन लिख देता हूं, आप लोग कह रहे हैं तो डेफिनेशन लिखता हूं मैं। Electric circuit is a closed continuous, electric circuit is a closed continuous path in which electric current flow easily. ये लो इलेक्ट्रिक सर्किट डेफिनेशन, ठीक है, क्योंकि लकड़ी कंडक्टर नहीं है, लकड़ी कंडक्टर नहीं है बिल्कुल। तो भाई कंडक्टर और इंसुलेटर जब आपको ये वर्ड, वर्ड पता है तो ये भी बता दो कि कंडक्टर का मतलब क्या होता है। What is the meaning of conductor? Conductor का मतलब क्या है? कंडक्टर का मतलब है ऐसे मटेरियल जो कि अपने अंदर से करंट को फ्लो होने देते हैं, और इंसुलेटर का मतलब ऐसे मटेरियल जो कि अपने अंदर से करंट को फ्लो होने नहीं देते हैं। अब चलो आपको जरा समझाता हूं, ध्यान से देखना, ध्यान से, है ना, ध्यान से देखना, आप बड़े ही ध्यान से देखना पड़ेगा क्योंकि बहुत ही प्यारी चीज बता रहा हूं, बहुत प्यारी चीज बता रहा हूं, बस आप लोगों से थोड़ी कम प्यारी है पर प्यारी चीज है। अब देखो बच्चों ये क्या है, ये एक वायर है या हम कहें ये एक कंडक्टर है, ठीक है, ये एक कंडक्टर है। देखना जरा ध्यान से, पूरे ध्यान से देखना, आपको इलेक्ट्रिसिटी हमेशा के लिए समझ में आ जाएगी, हमेशा के लिए समझ में आ जाएगी। देखो ये रहा पॉइंट ए, ये रहा point B. Point A point B, अब क्या हो रहा है, एनर्जी को फ्लो होना है, एनर्जी को फ्लो होना है, करंट को फ्लो होना है पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, ठीक है। करंट को फ्लो होना है पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, तो यहाँ पर रखी हुई है एनर्जी, यहाँ पर एनर्जी का सप्लाई किया जा रहा है। कैसे? तो इस वायर को क्या किया बच्चों, इस वायर को हमने इस वायर को कनेक्ट कर दिया है एक बैटरी से। तो देखो हमने इस वायर को इस बैटरी से कनेक्ट कर दिया है, यानी एक एनर्जी सोर्स से कनेक्ट कर दिया है। हमने इसे एक एनर्जी सोर्स से कनेक्ट कर दिया, इसका मतलब इसमें करंट फ्लो होना चाहिए, एनर्जी फ्लो होना चाहिए, ठीक है। अब देखो जरा ध्यान से, ध्यान से देखना, यहाँ पर एनर्जी आ रही है, पर पॉइंट ए से पॉइंट बी तक एनर्जी लेकर आखिर जाएगा कौन? पॉइंट ए से पॉइंट ए से पॉइंट ए से पॉइंट बी तक एनर्जी लेकर जाएगा कौन? अब एक सिंपल सा सवाल पूछता हूँ मैं, एक सिंपल सा सवाल पूछता हूँ बच्चों, आपको अगर बर्गर पिज्जा मंगाना हो, अगर आपको ड्रेस मंगाना हो, अगर आपको शूज मंगाने हो, तो आप क्या करते हैं, आप ऑर्डर करते हैं और ऑर्डर करते हैं तो वो चीज आपके घर तक आ जाती है, पर वो चीज लेकर कौन आता है? क्या? अरे बर्थडे आ रहा है, मम्मी से बोला मम्मी जीन्स चाहिए, मम्मी हमको नई नई शर्ट चाहिए, मम्मी हमको पिज्जा बर्गर खाना है, तो आपके घर पर जो आता है सामान आपका, वो लेकर कौन आता है? Delivery boy, delivery boy, delivery boy, delivery boy. यानी डिलीवरी बॉय एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि एक जगह से आपके सामान को पिक करके और आपके घर तक ले जाकर पहुँचा देता है। यानी कोई ऐसा हो जो कि एक जगह से सामान को उठाए, ऐसे सामान को उठाए और फिर ले जाके दूसरी जगह उस सामान को डिलीवर कर दे। तो वैसे ही इस पॉइंट ए पर एनर्जी तो आ गई है, अब इस एनर्जी को पॉइंट बी तक पहुंचाना है। पॉइंट बी तक एनर्जी को पहुंचाना है ए से बी तक, तो वो कौन है जो कि एनर्जी को ए से बी तक पहुंचाएगा? तो भैया गोलू, गोलू जी कह रहे हैं, गोलू जी कह रहे हैं sir electrons, epic pledge, electrons बेटा वायर नहीं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, फ्री इलेक्ट्रॉन्स बिल्कुल सही है। तो क्या होता है, जो कंडक्टर्स हैं उन कंडक्टर्स के अंदर ऐसे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। फ्री का मतलब तीन रुपए के मिलते हैं वो, है ना, यही मतलब है फ्री का। फ्री का मतलब फ्री में मिलते हैं। फ्री का मतलब क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्या होता है, है ना, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, फ्री का मतलब क्या होता है, फ्री का मतलब क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्या होता है, कोई मुझे बताएगा? क्या ये इलेक्ट्रॉन्स फ्री में मिलते हैं? क्या ये इलेक्ट्रॉन्स फ्री में मिलते हैं? फ्री का मतलब यही होता है, आ, फ्री का मतलब जो फ्रीली अवेलेबल हो। नहीं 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 नहीं, which can move freely. Srishti Singh के लिए एक बार तालियाँ हो जाए। सृष्टि सिंह ने वही सही बोला है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स का मतलब है they can move, they can move freely, यानी ये आसानी से मूव कर सकते हैं। अब देखो, अब देखो बच्चों क्या हो रहा है, यहाँ से एनर्जी हमने बैटरी से दी, ए से बी तक एनर्जी को लेके जाना है। अब यहाँ पर इतने सारे डिलीवरी एजेंट हैं, इतने सारे डिलीवरी एजेंट हैं, तो ये डिलीवरी एजेंट क्या करेंगे, यहाँ से एनर्जी को लेंगे और एनर्जी को पकड़ के पकड़ के ले जाके ले जाके ले जाके ले जाके बी को दे देंगे एनर्जी को। फिर आएँगे ए से एनर्जी को लेंगे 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 लेंगे, ले, बी को दे देंगे। यानी बहुत सारे यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि कैसे वर्क करते हैं, यहाँ पर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो वर्क करते हैं as a energy carrier, as a energy carrier, as a energy carrier work करते हैं, जो कि एनर्जी को एक जगह से कैरी करके दूसरी जगह पहुंचाते हैं। और इसी वजह से कंडक्टर्स में करंट आसानी से फ्लो हो सकता है, क्योंकि conductors have ample amount of free electrons, ample amount of free electrons. समझ में आया क्या कह रहा हूँ? An electrical conductor is a substance in which electrical charge carrier, usually electrons, move easily from atom to atom with the application of voltage. तो अब समझ में आया कंडक्टर। अगर आप लोगों से कोई पूछे, अगर आप लोगों से कोई पूछे कि भैया कंडक्टर क्या होता है, तो डेफिनेशन बता के आओगे या समझा के? डेफिनेशन बता के आओगे या समझा के बता आओगे? सिर्फ डेफिनेशन बता दोगे कि भैया कंडक्टर का मतलब है कंडक्टर, कंडक्टर, अंकल एक मिनट, कंडक्टर सर ने बोला, सर ने बोला, अंकल एक मिनट बता रहा हूँ, uncle conductor, conductor, conductor is a material, conductor is a material, material, conductor is a material which allow electric current to pass through them. हाँ अंकल ये होता है, ऐसे बताओगे? नहीं बोलोगे अंकल बैठो, अंकल लेट तो नहीं हो रहा ना, अंकल आपका चिंटू इंतजार नहीं कर रहा ना, अंकल बैठिए इधर आइए, अंकल इधर बैठिए, इधर आइए। ये देखिए अंकल, ये एक वायर है, अब इस वायर में हम यहाँ एनर्जी दे रहे हैं, तो एनर्जी को ए से बी तक लेके कौन जाएगा अंकल? तो एनर्जी को ए से बी तक लेके जाएगा अंकल कोई होना चाहिए जिसे हम एनर्जी कैरियर डिलीवरी एजेंट कहते हैं। तो अंकल यहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन डिलीवरी एजेंट होते हैं। और अंकल, अंकल फ्री इलेक्ट्रॉन का मतलब है वो फ्री में नहीं मिलते हैं, वो मूव कर सकते हैं आसानी से, इसलिए उन्हें फ्री में कहा जाता है कि फ्री हैं। तो अंकल यहाँ पर एनर्जी देंगे तो वो इलेक्ट्रॉन एनर्जी को कैरी करेंगे और आगे ले जाके पॉइंट बी तक डिलीवर कर देंगे। अंकल, अंकल समझ में आ गया कंडक्टर्स में करंट क्यों फ्लो होता है अंकल? क्योंकि कंडक्टर्स में अंकल फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो अंकल जी को आराम से समझा देना ताकि फिर वो आपसे फिर बोलेंगे नहीं, ठीक है। चलो अब इंसुलेटर में करंट फ्लो क्यों नहीं होता है? इंसुलेटर में करंट फ्लो क्यों नहीं होता है, तो ये भी हम लोग समझ लेते हैं। देखो जरा ध्यान से बच्चों, ये एक इंसुलेटर है, हमने क्या किया, हमने इस इंसुलेटर को कनेक्ट किया बैटरी से।
हमने इस इंसुलेटर को कनेक्ट किया बैटरी से। अब सेम वही चीज हमें करना है, इसमें ए से बी तक एनर्जी को ट्रांसफर करवाना है। तो यहां पर एनर्जी ट्रांसफर नहीं हो रही है। आंसर रीजन क्या है? नो नो फ्री इलेक्ट्रॉन। रक्षी देवी कह रही है no free electron, no free electron, बिल्कुल सही है। यहां पर कोई भी इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, यहां पर कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो हम लिखेंगे no free electron present here. यहां पर एक भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, एक भी फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, इसका मतलब एक भी डिलीवरी एजेंट नहीं है, एक भी डिलीवरी बॉय नहीं है, और अगर डिलीवरी बॉय नहीं है तो एनर्जी का एक जगह से दूसरी जगह डिलीवरी नहीं हो पाएगा, और इस वजह से इंसुलेटर में करंट फ्लो नहीं होता है। तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कंडक्टर्स क्या होते हैं, इंसुलेटर क्या होते हैं। इंसुलेटर का मतलब an electrical insulator is a material in which electron electric current does not flow freely, does not flow freely due to the absence of free electrons, due to the absence of free electron. And I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा बेहतर तरीके से करंट कहां फ्लो होता है, कंडक्टर क्या होते हैं, इंसुलेटर क्या होते हैं। समझ में आया? तो जब कभी भी डिलीवरी बॉय देखोगे, डिलीवरी बॉय देखोगे तो क्या समझ में आएगा, क्या दिमाग में आएगा कि अरे सर ने तो डिलीवरी बॉय से हमको कंडक्टर इंसुलेटर पढ़ाया था। तो अब बताओ, अगर भूलने की कोशिश करोगे कंडक्टर इंसुलेटर तो भूल पाओगे क्या? सम्यक जैन बच्चे इलेक्ट्रॉन क्या होता है? तो हम आप इस ब्रह्मांड में कोई भी चीज सब एटम से मिलकर बनी होती है, और एटम भी तीन चीजों से मिलकर बना होता है, तो उसी में से एक होता है इलेक्ट्रॉन। ठीक है, वोल्टेज का मतलब है इन इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी दी जाती है, जो एनर्जी दी जा रही है इलेक्ट्रॉन्स को वो वोल्टेज कहलाता है। अगर वोल्टेज को डिफाइन करें तो अभी जरूरत नहीं है, आप क्लास टेंथ में आएंगे इलेक्ट्रिसिटी में तो वहां डिफाइन कर देंगे, अभी कंफ्यूज नहीं करना है आपको। ठीक है, अभी कंफ्यूजन नहीं बढ़ाना है। समझ में आ गया? चमक गया भैया, चमक गया, चमक गया भैया, चमक गया, कॉन्सेप्ट चमक गया। अब ये कॉन्सेप्ट नहीं फीका पड़ने वाला है, तो आगे से आप क्या भूल पाएंगे? नहीं भूल पाएंगे। What is energy source? Princy Soni खाना खा रहे हैं बेटा, एनर्जी है वो। आप खाना क्यों खाते हो? क्योंकि आपको भूख लगती है। भूख क्यों लगती है? क्योंकि आप काम करते हैं। तो आप खाना खा रहे हैं ताकि आपको एनर्जी मिले और आप अपना काम कर पाए। एनर्जी सोर्स यानी आपका बैटरी हो गया, आपका सेल हो गया। रिमोट का सेल खराब हो जाए तो वो काम नहीं करता है, आपको सेल लगाना पड़ता है। ठीक है, तो समझ में आ गया आपको? बिल्कुल सही बात है, समझ में आपको आ गया है। अब भैया भूल के बताओ, चलो चैलेंज दिया जाओ, चैलेंज दिया, चैलेंज दिया, मैंने चैलेंज दिया, भूल के बताओ कंडक्टर क्या होता है, इंसुलेटर क्या होता है, भूल के बताओ, भूल के बताओ। अगर कोई भूल जाए तो फिर बताना। अब how electricity flow, नहीं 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 दिखाऊंगा, नहीं दिखाऊंगा, नहीं दिखाऊंगा, मैं नहीं दिखाऊंगा, मेरा मन नहीं है, मैं नहीं दिखाऊंगा। चलो पहले पूछता हूं मैं, पहले मैं आपसे पूछता हूं कि क्या आपको यही चीज देखना है? क्या आपको एनिमेशन में देखना है? अगर थोड़ी सी गुंजाइश रह गई है, थोड़ी सी गुंजाइश और रह गई है, जैसे वो होता है ना कि बैग भरते हैं, बैग भर लिया, बैग भर लिया, अरे सारा रखा गया, अरे मम्मी एक शर्ट तो छूट गई, अरे चिंटू जगह नहीं है, अरे एक काम कर साइड में रख ले बॉटल वाली जगह में, तो बॉटल वाली जगह में रख लिया भाई। तो वैसे ही आपको समझ में तो आ गया है, अब थोड़ा एनिमेशन और दिखा देते हैं, तो एनिमेशन से क्या होगा और समझ में आ जाएगा, फिर और ट्राई कर लेना, चाहे जितना भूलने का कोशिश कर लेना, नहीं भूल पाओगे। दिखा दें, नहीं नहीं एनर्जी नहीं लग रही है, एनर्जी नहीं लग रही है भाई, ऐसे बोलोगे तो नहीं, थोड़ा चैट में ऐसे फूल मूल आग वगैरह ऐसे थोड़ा होना चाहिए भाई, ऐसे ऐसे नहीं दिखाऊंगा, ऐसे तो मैं नहीं दिखाऊंगा, जल्दी जल्दी कुछ तो करो, थोड़ा बहुत ऐसे रिक्वेस्ट थोड़ी करते हैं, यस सर यस सर नहीं, थोड़ा देखने में मजा आता है, वो स्माइलीज का इस्तेमाल किया करो भाई, स्माइलीज का इस्तेमाल किया, ये फूल आ गया, दिल आ गया, हाँ अब लग रहा है लोगों को देखना है, हाँ थोड़ा रंग बिरंगा होना चाहिए, रंग बिरंगा होना चाहिए। चलो रंग बिरंगा आपने कर दिया, तो आप दिखाता हूं कि कैसे करंट फ्लो होता है। ये देखो, ये एक बैटरी है जिसका ये क्या है, पॉजिटिव टर्मिनल, और ये रहा बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल। अच्छा ये बताओ इलेक्ट्रॉन पर कौन सा चार्ज होता है? इलेक्ट्रॉन पर कौन सा चार्ज होता है? तो इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज होता है। इलेक्ट्रॉन पर बच्चा पार्टी नेगेटिव चार्ज होता है। और आपने एक चीज तो पढ़ी होगी कि opposite charge attract each other, opposite charge attract each other and same charge repel each other. तो अपोजिट एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, और ये देखो बैटरी का ये क्या है, पॉजिटिव टर्मिनल है, तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। ये बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल है, तो नेगेटिव टर्मिनल क्या करेगा, इस इलेक्ट्रॉन को धक्का देगा, रिपेल करेगा, भागो यहां से, भाग भाग भागो भागो भागो। ये कहेगा भाग जा, भाग जा यहां से, भाग जा, भाग जा यहां से। और ये पॉजिटिव कहेगा आजा मेरे पास, आजा, आजा मेरे पास, आजा। ये उसको बुलाएगा अपनी तरफ, ठीक है। अब देखो जरा ध्यान से, ये गया, इसने एक इलेक्ट्रॉन यहां से ले लिया, अब इसके पास कमी हो गई, कहने लगा, ओह guys I am positively charge और मेरे को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। पास वाले ने कहा भाई अपने रहते तेरे को टेंशन नहीं लेने का, पास वाले ने इसको दे दिया। अब जैसे दिया उसको समझ में आ रहे भाई मेरे पास दिक्कत हो गई, उसको कमी पड़ गई, तो उसने बाजू वाले से उधार लिया, बाजू वाले ने उसके बाजू वाले से उधार लिया। अब बाजू वाला कह रहा मेरे पास नहीं है, तो उसने उससे उधार लिया। अब इसके पास भी नहीं है, तो ये क्या करेगा, इस बैटरी से कहेगा भैया तुम दे दो, तुम दे दो, तो इसने इससे उधार लिया, ठीक है।
तो ये क्या कर रहे हैं, एक दूसरे से एनर्जी ले रहे हैं। मैं पॉजिटिव चार्ज हो गया, मुझे इलेक्ट्रॉन चाहिए, लाके दो, बाजू वाले से ले लिया, बाजू वाले ने दोस्ती यारी में दे दिया, पर उसको दिक्कत होने लगी तो अपने पड़ोसी से कह रहा तुम दे दो, पड़ोसी ने एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, अब इसको दिक्कत हो रही है तो फिर अपने पड़ोसी से मांग रहा है। यानी ये बेचारे मांगते रहते हैं, मांगते रहते हैं, मांगते रहते हैं, कहते हैं लाओ लाओ दो, लाओ लाओ दो, लाओ लाओ दो, एक दूसरे से मांग रहे हैं। फिर लास्ट में ये जो आपका बैटरी है वो ही लाके दे रहा है कि लो भैया लो, लो जाके इलेक्ट्रॉन लो और मूव करो। तो देखो इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, फ्लो कर रहे हैं, फ्लो कर रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह फ्लो कर रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह फ्लो कर रहे हैं, और वो अपने साथ क्या कर रहे हैं, एनर्जी को भी ट्रांसफर कर रहे हैं। वो इलेक्ट्रॉन्स अपने साथ एनर्जी ट्रांसफर कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स। अब देखो जरा ध्यान से एक बार फिर से बताता हूं, इलेक्ट्रॉन्स पर नेगेटिव चार्ज होता है, ये रहा बैटरी का पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव क्या करेगा, नेगेटिव को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा और नेगेटिव नेगेटिव को धक्का देगा। तो यहां से नेगेटिव टर्मिनल इन इलेक्ट्रॉन्स को इधर की ओर धक्का दे रहा है, ये इधर भगा रहा है, और जो पॉजिटिव वाला है इन सारे इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर खींच रहा है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ये सबको अपनी ओर खींच रहा है। अब क्या हो रहा है, बैटरी ने पहले वाले से एक इलेक्ट्रॉन उधार लिया, किससे, ये पहले वाले एटम से, ये सारे क्या हैं, एटम्स हैं। पहले वाले एटम से उधार लिया, पहले वाले को कमी हो गई, उसने अपने पड़ोसी से एक उधार ले लिया कि ला भैया मेरे को दे, इसकी कमी पूरी हो गई, पर इसके पास कमी आ गई, इसके पास कमी आ गई तो इसने अपने पड़ोसी से कहा भैया ला एक एटम एक इलेक्ट्रॉन दे, इसने दे दिया, अब इसके पास कमी आ गई। तो ऐसे कर करके, ऐसे कर करके इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो होता है और उसके साथ ही एनर्जी ट्रांसफर होती है। अब समझ में आ गया, अब समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब इलेक्ट्रॉन्स इजीली फ्लो क्यों नहीं होते हैं, क्योंकि अगर उनको कोई बांध के रख दे, आपको अगर मैं चैन से बांध के रख दूं, अगर मैं रस्सी से बांध के रख दूं, तो क्या आप घर से बाहर निकल पाएंगे अपने दोस्तों से मिलने? नहीं निकल पाएंगे ना। आप फ्री हैं इसलिए अपने दोस्तों से मिल रहे हैं जाके, पर अगर आपको बांध दिया जाए तो आप नहीं मिल पाएंगे। तो ये बेचारे फ्री हैं, वेलने हैं एकदम, कोई काम नहीं है, घर वाले ने छोड़ दिया, जाओ जो करना है करो, है ना। समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब भूल के बताओ हो सके तो। ये देखो, करंट हमेशा एक क्लोज सर्किट में फ्लो होता है, करंट हमेशा एक क्लोज सर्किट में फ्लो होता है। क्लोज सर्किट का मतलब है रास्ता कंप्लीट होना चाहिए, रास्ता कंप्लीट होना चाहिए। अगर रास्ता कंप्लीट नहीं है तो आप स्कूल नहीं जा पाएंगे, करंट फ्लो नहीं हो पाएगा। और अगर रास्ता कंप्लीट है तभी करंट फ्लो होगा। तो यहां पर देखो, यहां पर देखो, स्विच आपका अभी क्लोज है, रास्ता स्विच ऑन है, रास्ता इनकम्प्लीट है, करंट फ्लो नहीं हो रहा है, बल्ब नहीं जल रहा है। जैसे स्विच को ऑफ किया यानी स्विच को ऑन किया, यानी आपका सर्किट क्लोज हुआ, करंट फ्लो होने लगा। ध्यान से सुनना, जब आपका स्विच क्या है, ऑफ कंडीशन में है, तो सर्किट टूटा हुआ है, रास्ता टूटा हुआ है, कोई इलेक्ट्रॉन पास नहीं करेगा, मूव नहीं करेगा, क्योंकि रास्ता टूटा हुआ है। बट जब आपका स्विच ऑन हो गया यानी सर्किट क्लोज हो गया तो करंट फ्लो हो रहा है, बल्ब जल रहा है। तो कुछ इस प्रकार से करंट का फ्लो होता है, समझ गए ना? Complete path, complete path, complete path, ठीक है, क्लियर है। Raunak Jatav, I love you दिल से। Alok Saropi, I love you, I love you, आप सभी को प्यार, दिल से प्यार, दिल से प्यार। रौनक दास, आई दिल से प्यार, दिल से प्यार। क्रिस्टल क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है, समझ में आ गया। चलो अब वही जो चीजें पढ़ के आए हैं, देखो आपकी मैडम जो है स्कूल वाली क्या कहती है, अरे बच्चा तुमको समझ में आ रहा है पर हमको उससे कोनो मतलब नहीं है, हमको मतलब है तुम कॉपी में लिखो, हमने तुमसे जो सवाल पूछा है, हमने तुमसे जो सवाल पूछा है तुम उस सवाल का आंसर हमको लिख के दोगे तभी हम तुमको नंबर देंगे। उमेश पांडव जी, पांडे जी कह रहे हैं कि करंट क्या होता है, कोई इनको बता दीजिए उमेश पांडव जी, पांडे जी को, उमेश पांडे जी को बताइए करंट क्या होता है। Electric current is a, electric current is a flow of flow और movement of electrical charges. Electric current का मतलब क्या है उमेश पांडे जी? इलेक्ट्रिकल चार्जेस का मतलब होता है the flow of, the flow of electrons, the flow of electrons या movement of electrical charges is known as electricity, या हम कह सकते हैं the flow of energy. Electricity is the flow of energy, ठीक है। Why does not flow electron freely? Shuez बेटा आपका सवाल आपने हिंदी में लिख दीजिए, आपका सवाल समझ में नहीं आया, आप क्या पूछना चाहते हैं। और आ, मुझे जहां तक समझ में आ रहा है कि फ्लो इजीली क्यों नहीं होता है, क्योंकि जब आपको बांध दिया जाएगा रस्सी से तो आप नहीं भाग पाएंगे। तो इंसुलेटर में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बाउंडेड होते हैं, उनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा से बाउंड, बहुत ज्यादा तेजी से बाउंड होते हैं और इस वजह से वो मूव नहीं कर पाते हैं, ठीक है। The electrons that is conductor through copper wire in your home consist of moving electron. The electricity that is conducted through copper wire in home is consist of moving electron. यानी हमारे घरों में जो बिजली आ रही है, हमारे घरों में बिजली आ रही है, हमारे घरों में जो बिजली आ रही है, उस बिजली का मतलब क्या है कि जो कॉपर वायर आ रहा है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स बहुत तेजी से, बहुत तेजी से मूव कर रहे होंगे, बहुत तेजी से मूव कर रहे होंगे। The wire is full of atoms and free electrons and the electrons move among the atom. जो वायर है उसमें बहुत सारे ढेर सारे एटम्स हैं, ढेर सारे एटम्स हैं, कैसे? ऐसे ढेर सारे एटम्स हैं और उन एटम्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं। तो ये था आपका पूरा Revision, ठीक है, ये था आपका पूरा Revision जो आपको पढ़ाना था आपका बेस बनाने के लिए। अब आपको समझ में आ गया करंट क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी क्या होता है थोड़ा सा, और ये क्लास सेवन में पढ़ा था आपने, कुणाल जैन बेटा अभी आपने क्या पढ़ा? What is the difference between conductor and insulator? क्या बताया आपको? आपको यही तो बताया है कि कंडक्टर का मतलब ऐसे मटेरियल जिनके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो या जिसमें करंट इजीली फ्लो हो जाए, जिसमें करंट आसानी से फ्लो हो सकता है उसे कंडक्टर कहते हैं, जिस मटेरियल में करंट फ्लो नहीं हो सकता उसे हम इंसुलेटर कहते हैं। अब जल्दी से एक सवाल का जवाब दो, कंडक्टर के एग्जाम्पल बताओ, कंडक्टर के मुझे एग्जाम्पल बताओ जल्दी से, तीन एग्जाम्पल बताओ कंडक्टर के, तीन एग्जाम्पल बताओ कंडक्टर के और तीन एग्जाम्पल बताओ इंसुलेटर के। तीन कंडक्टर के एग्जाम्पल, तीन इंसुलेटर के एग्जाम्पल। ऋतुराज बेटा सेमीकंडक्टर आपके लिए जानना अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है वो अभी पढ़ो आप। मेटल कॉपर आपने बता दिया, गोल्ड, ठीक है। अब आप मुझे बताइए इंसुलेटर के तीन एग्जाम्पल, इंसुलेटर के तीन एग्जाम्पल बताइए। प्लास्टिक, वुड एंड रबर, बिल्कुल सही है, प्लास्टिक, वुड एंड रबर, ये इंसुलेटर होते हैं, इनमें करंट फ्लो नहीं होता है, इनमें करंट फ्लो नहीं होता है, बिल्कुल सही जवाब है। एक सवाल केबीसी खेलते हैं फाइव रुपीज के लिए, पूरे पांच रुपए के लिए एक सवाल है, पूरे पांच रुपए, big amount, it's a big amount, पांच रुपए बहुत बड़ा अमाउंट है, बहुत बड़ा अमाउंट है। पता नहीं आप इससे क्या करेंगे, हो सकता है कार खरीद लें, हो सकता है घर खरीद लें, पर यह बहुत बड़ा सवाल है, बहुत बड़ा सवाल है, पांच रुपए का सवाल है, तो आप सवाल का जो लेवल है समझ सकते हैं कितना कठिन होगा। सवाल यह है कि जो वायर्स होते हैं उन वायर्स के ऊपर रबर की लेयरिंग होती है, हम कहें रबर से कोटिंग की जाती है। जैसे अगर मैं बात करूं यहां पर आपको वायर आपने देखे होंगे बहुत सारे, ये देखो एक वायर दिख रहा है आपको, ये एक वायर दिख रहा है और बाहर जो मटेरियल है वो रबर होता है और इसके अंदर कॉपर होता है। ऐसा क्यों किया जाता है? यानी जो वायर्स होते हैं उनके ऊपर रबर की कोटिंग क्यों की जाती है, रबर की कोटिंग क्यों की जाती है, प्लास्टिक की कोटिंग क्यों की जाती है? फॉर सेफ्टी रीजन आंसर ये नहीं है, पूरा आंसर चाहिए डिटेल में, ताकि शॉक ना लगे, ताकि करंट ना लगे। Show that we do not get electrocuted do because rubber are in conductor, na poor conductor of electricity, rubber is a good conductor of electricity because of shock, rubber is a good conductor of electricity. बेटा कैसी बातें कर रहे हो, अभी आपको इंसुलेटर के एग्जांपल बुलवाए हैं, इंसुलेटर रबड़ इंसुलेटर होता है, बिकॉज रबर करंट नहीं लगेगा, करंट नहीं लगेगा, करंट नहीं लगेगा, करंट नहीं लगेगा। अच्छा चलो किस किस ने सही आंसर दिए ये बताओ, बहुत तेजी से आंसर आ रहे हैं, किस किस ने सही आंसर दिए हैं खुद से बता दो, ईमानदारी ईमानदारी से बता दो कि किस किस ने आंसर दिया है, सही वाला आंसर दिया है किस किस ने, ईमानदारी से किसने सही आंसर दिया है।
Okay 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 okay, सही आंसर दिया है। चलो पांच पांच रुपए भेज दो जल्दी से फटाफट। जिसने सही आंसर दिया पांच पांच रुपए भेज दो, पांच पांच रुपए भेज दो फटाफट फटाफट। हाँ सबके नाम मैंने पढ़ लिए हैं, सबके नाम मुझे याद हो गए हैं। जल्दी से फटाफट फटाफट पांच पांच रुपए भेज दो, भेज दो। क्योंकि बच्चों आप लोगों ने सुनने में थोड़ी सी मिस्टेक कर दी होगी। मैंने आप लोगों से बिल्कुल नहीं कहा था कि पांच रुपए का सवाल है तो अगर आप सही बताओगे तो मैं आपको पांच रुपए दूंगा। नहीं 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 नहीं, ये उल्टा था। अगर आपने सही रुपए बताया तो पांच रुपए देना पड़ेगा। तो बहुत कमाई हो गई, समोसा खाएंगे अपन, समोसा खाएंगे, समोसा बिल्कुल। भैया आ रहे हैं पैसे, आ गए सबके आ गए हैं। सेंडिंग सेंडिंग, अरे भाई आ गए, बहुत पैसे आ गए, बहुत पैसे आ गए। नहीं दिया है, ठीक है नैन्सी कश्यप आपने नहीं दिया है, बताएंगे आपको। अगला सवाल आपसे नहीं पूछेंगे। नैन्सी कश्यप अगला सवाल नहीं सुनेंगी, ठीक है, आप अपने कान बंद कर लेना। नैन्सी कश्यप आप अपने कान बंद कर लेना, आपको सवाल नहीं सुनाई देगा, ठीक है। चलो बहुत सारे पैसे आ गए हैं। अच्छा मान लो आपके पास अभी बहुत सारे बहुत सारे पैसे आ जाएं, इतने सारे बच्चे हैं, सब आपको पांच पांच रुपए दें, सब आपको पांच पांच रुपए दें, तो आपके पास बहुत सारे पैसे हो जाएंगे। फिर आप क्या करोगे उन पैसों का? क्या करोगे बताओ बताओ। आपके पास बहुत सारे पैसे आ जाएं अभी तो आप लोग क्या करेंगे? पांच हजार रुपए फ्रॉम निधि ने पांच हजार रुपए दे दिए हैं, ठीक है निधि थैंक यू। इन्वेस्ट करेंगे, ओम प्रदाकर कह रहे हैं इन्वेस्ट करेंगे, कार लेके आऊंगा, समोसा खाऊंगा, अपने पेरेंट्स को दूंगा, आपसे मिलने आएंगे। अरे तो मुझसे मिलने के लिए पैसे की जरूरत थोड़ी है, डोनेशन डोनेट कर देना, मुझे कर देना सर, करोड़पति बन जाऊंगा सर, रोल्स रॉयस लेके आऊंगा, केक खाऊंगा, केक खाऊंगा, गरीबों को दे दूंगा, आईफोन खरीदूंगा, आपसे मिलने आऊंगा, डोनेट कर दूंगा सर, करोड़पति सेविंग करूंगा, केले खाऊंगा, केले खाऊंगा, ये क्या है? खर्चा पानी होगा, खर्चा पानी, ये I will save, I will save, experiment books कर दूंगा। ये, ये जिन बुक्स वाला बंदे ने बिल्कुल झूठ बोला है, बुक्स वाले ने। बुक्स तो मम्मी पापा ने इतनी खरीद के दी है, कुछ नहीं पढ़ा है, है ना। ठीक है, डोनेट करने का कभी भी ख्याल आए तो मेरे से कांटेक्ट कर लेना, मैं बता दूंगा, मुझे ही कर देना। देखो कंडक्टर्स, इंसुलेटर, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये रहे आपके कंडक्टर के example, silver, gold, copper, steel and sea water. Sea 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 water, sea water, sea यानी समंदर का पानी। फिर आपका rubber, glass, oil, diamond, wood, ये आपके इंसुलेटर होते हैं, ये आपके इंसुलेटर होते हैं, ठीक है, ये आपके इंसुलेटर होते हैं। इस वाले फोटो को हम फिर से आपको समझाएंगे, पर उससे पहले आप लोगों से मेरा एक सवाल है, डू लिक्विड कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी? क्या लिक्विड भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है? यस और नो?
Electricity, liquid conduct electricity क्या आया? क्रिकेटर बन जाऊंगा, पैसे से क्रिकेटर बनते हैं क्या? यस यस यस, रीजन बताओ, रीजन बताओ। चलो आप लोगों का आंसर है यस, वो तो मैं पहले लिख देता हूं, यस लिक्विड कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। अब रीजन बताओ, रीजन बताओ, रीजन विथ रीजन मुझे जानना है, विथ रीजन, प्रॉपर रीजन दीजिए कि क्यों। आपने कह तो दिया यस, मैंने लिख लिया यस, पर क्यों, कारण क्या है? जब तक मैं आपका मैप तैयार करता हूं पूरा, जल्दी से बताओ कारण क्या है, क्यों करंट फ्लो होता है, क्यों करंट फ्लो होता है, क्यों करंट फ्लो होता है, किसमें, क्यों करंट फ्लो होता है लिक्विड में? यस तो बोल दिया, बट यस नहीं बोलना था, आपको आंसर बताना था विथ वैलिड रीजन। तो, तो, तो because of ion, because of salt, because of ion, because of salt, because only because of presence of salt, because of salt, because of salt. ये पढ़ के आए हो यार, एक काम करता हूं मैं बैठ जाता हूं छुट्टी पे, आप लोग आओ पढ़ाओ। कौन आ रहा है पढ़ाने? भाई मैं नहीं पढ़ा रहा, सब पढ़ के आए, ये सब पढ़ के आए बच्चे, सब पढ़ के आए, इनको सब पता है, इनको सब पता है, सारे आंसर सही दे रहे हैं, सारे आंसर सही दे रहे हैं। गायत्री हो, चाहे वो निखिल हो, चाहे वो अगर हो, आलोक सक्सेना, सुरेश, समय, आयुष, पीडब्ल्यू के पीवीएन, चिंता देवी, तन, तान्या, सब लोग, सब लोग सही आंसर दे रहे हैं, सब लोग सही आंसर दे रहे हैं। भाई मैं नहीं पढ़ाऊंगा, मतलब क्या है, सब तो आता है। अरे भाई लड़के क्या तो, क्या तो तगड़े लड़के, मैं आऊंगा, मैं आऊंगा, हाँ ठीक है भाई आ जाना, सबको आता है, सबको पता है, बहुत सही जवाब है। चलो अब एक चीज नहीं पता होगी, अब एक चीज नहीं पता होगी भाई, सॉलिड में करंट क्यों फ्लो हो रहा था? क्योंकि सॉलिड में प्रेजेंट थे आपके, आपके एनर्जी कैरियर। सॉलिड में करंट फ्लो हो रहा था because of free electrons. Solid में करंट फ्लो हो रहा था बिकॉज ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, जो कि कैसे काम करते हैं, they work as a energy carrier. वो एनर्जी कैरियर की तरह काम करते हैं, जो कि एक जगह से दूसरी जगह एनर्जी को कैरी करके लेके जाते हैं। ये रहा हमारा पानी, ये हमारा एकदम प्योर वाटर है। अब करंट फ्लो होगा क्या? ये हमारा पानी है, प्योर वाटर है, इसमें करंट फ्लो होगा क्या? जल्दी से बताओ।
क्या इस प्योर वाटर में यहां पर पानी भरा है, प्योर वाटर है, तो प्योर वाटर में करंट फ्लो होगा? यस और नो? प्योर वाटर में करंट फ्लो होगा? No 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 no, कोई करंट फ्लो नहीं होगा। बिल्कुल क्यों नहीं होगा? क्योंकि प्योर वाटर में कोई भी आपका एनर्जी कैरियर नहीं है, प्योर वाटर में कोई भी एनर्जी कैरियर नहीं है। पर मैंने क्या किया, जैसे ही प्योर वाटर में सॉल्ट मिलाया, जैसे ही प्योर वाटर में सॉल्ट मिलाया तो एक रिएक्शन होगी। क्या होगी चलिए वो आपको बताता हूं बच्चा पार्टी। देखिए NaCl ये क्या है, नमक है। NaCl, NaCl आप लोगों ने देखा होगा, NaCl क्या है, ये नमक है। जब इस NaCl को हम पानी में मिलाते हैं H2O में, तो ये NaCl टूट जाता है किसमें, Na plus and Cl minus में। ये NaCl में जब पानी मिलाया जाता है तो ये टूट जाता है Na plus and Cl minus में। यहां पर Na plus को क्या कहा जाता है, Na plus को कहा जाता है एनायन। एनायन कहते हैं इसको, इसको एनायन कहते हैं क्या? Na plus को क्या कहते हैं, कैटायन या एनायन? Na plus को आप मुझसे कांटेक्ट कर रहे हैं मुदित भारद्वाज मेरे भाई, Na plus को कैटायन कहते हैं। Na plus को कैटायन यानी पॉजिटिव वाले को कैटायन और नेगेटिव वाले को एनायन, ठीक है। पॉजिटिव वाले को इसको हम कैटायन कह रहे हैं, ठीक है, इसे हम एनायन कह रहे हैं। अच्छा, इन दोनों को कॉमन रूप से क्या कहा जाता है? इन दोनों को कॉमन रूप से क्या कहा जाता है? इन दोनों को कॉमन रूप से कहा जाता है आयंस। और ये आयंस क्या होते हैं? ये work as a energy carrier, और ये एनायन भी, या हम कहें ये आयंस भी एनर्जी कैरियर की तरह काम करते हैं। तो भैया जहां कहीं भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो, जहां कहीं भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो या आयंस हो, जहां कहीं भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो या आयंस हो, वहां पर करंट फ्लो होगा, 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 लिख के रख लो। जहां कहीं भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो या आयंस हो वहां पर करंट फ्लो होगा, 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 लिख लो, बात खत्म, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब देखो ये प्योर वाटर था, करंट फ्लो नहीं हो रहा था। जैसे ही मैंने प्योर वाटर में सॉल्ट मिलाया, यहां पर ये जो सॉल्ट है NaCl वो टूट गया Na plus Cl minus में, यानी अब यहां पर ढेर सारे Na plus हैं, ढेर सारे Cl minus हैं, ढेर सारे Na plus है, ढेर सारे Cl minus है अब यहां पर।
और ये कैसे वर्क करते हैं, ये Na और ये Cl कैसे वर्क करते हैं, तो ये वर्क करते हैं as a charge carrier, as a energy carrier. ये एनर्जी को कैरी करते हैं एक जगह से और दूसरी जगह एनर्जी को लेके जाते हैं। जैसे इस बैटरी से एनर्जी आ रही है, इस बैटरी से एनर्जी आ रही है, Na ने यहां से एनर्जी को पकड़ा और ले जाके यहां तक पहुंचा दिया, Cl ने एनर्जी को पकड़ा, ले जाके यहां तक पहुंचा दिया, यानी एनर्जी एक जगह से इधर जा रही है, फिर इधर आ रही है, फिर इधर जा रही है, फिर इधर जा रही है, यानी एनर्जी एक जगह से दूसरी जगह कंटिन्यूअसली फ्लो हो रही है। और एनर्जी फ्लो हो रही है, इसका मतलब करंट फ्लो हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है, यानी आप लिक्विड में भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं, बट सारे ही लिक्विड में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होता है, सारे लिक्विड में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होता है, कुछ ही लिक्विड में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है। और जिन लिक्विड में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है उन लिक्विड को कहा जाता है क्या? आपसे मिलना है पीडब्ल्यू के पीवीएंस, आपसे मिलना है, बिल्कुल मिल लेंगे। चलो एक सिंपल से ज-, अ, सा-, सिंपल से क्वेश्चन का आंसर बताओ कि वो लिक्विड जिनमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होता है उन लिक्विड को क्या कहा जाता है? वो लिक्विड जिनमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होता है उनको क्या कहा जाता है? उन लिक्विड्स को कहा जाता है इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट यानी वो लिक्विड जिनमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होता है उन्हें कहा जाता है इलेक्ट्रोलाइट्स। यानी the solution in which electricity can easily flow, the liquid solution in which electricity can easily flow is known as electrolytic solution या इलेक्ट्रोलाइट। बिल्कुल सही बात है। वो सॉल्यूशन जिनमें करंट आसानी से फ्लो हो सकता है उन सॉल्यूशन को कहा जाता है इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन। बिल्कुल सही जवाब है। तो अब देखो लिक्विड में भी इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रही है। क्लियर है? समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत, गड़बड़, कोई परेशानी, प्रॉब्लम, समस्या, दुविधा, संकट, कुछ भी है तो बताओ। चलो भाई थोड़ा सा बता दो पहले, कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी, कोई दुविधा, कोई संकट, कुछ भी है? ऑफलाइन पढ़ा दो। ऑफलाइन कैसे पढ़ा दूं? नेट बंद कर दो, ऑफलाइन हो जाएगा, पर पढ़ नहीं पाओगे ना। एक डाउट है, क्या डाउट है? नहीं Anuj Kumar, no, you are not allowed to go to washroom, you can go to washroom after finishing the class. No, किसी को परमिशन नहीं है। Diamond is a good conductor होता है, हाँ डायमंड गुड कंडक्टर होता है, डायमंड गुड कंडक्टर होता है। चलो हो गया समझ में, बहुत हो गया, बहुत हो गया, समझा दिया आप लोगों को। अब मस्ती नहीं, अब मस्ती नहीं, वापस इधर पे आते हैं। लिक्विड में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है अगर उसमें क्या प्रेजेंट हो, अगर उसमें आयंस प्रेजेंट हो, आयंस मतलब केटायन या एनायन दोनों हो सकते हैं, ठीक है। और वो कंडक्टिंग, वो सॉल्यूशन जिसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सकती है उसे इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन कहा जाता है। बिल्कुल सही जवाब है। पीडब्ल्यू का पीवीएंस, चलो जल्दी से अब ये बताओ कि जब किसी लिक्विड में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है तो वहां पर क्या-क्या होता है?
जब किसी लिक्विड में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है तो वहां पर क्या घटना देखने को मिलती है? पीडब्ल्यू के पीवियंस, पीडब्ल्यू के पीवियंस, आर ए आर के, कुणाल जैन, भरत, और उसके बाद छत छतरपुरी, इन्फोटेक, प्रशांत, अंजनी कुमार, सब मुझे बताएंगे कि जब कभी किसी लिक्विड में करंट फ्लो होता है तो वहां पर क्या-क्या हमको चेंजेस देखने को मिलते हैं। वहां पर बबल फॉर्मिंग होती है, वहां पर कलर का चेंज होता है, या फिर हम सिंपल से एक वर्ड में कह सकते हैं जब कभी भी किसी लिक्विड में करंट फ्लो होता है तो वहां पर केमिकल चेंज होता है। होता है कि नहीं? जब कभी किसी लिक्विड में, जब कभी किसी लिक्विड में करंट फ्लो होता है तो वहां पर उस लिक्विड में हमको केमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं, वहां पर केमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं। ठीक है, मिलता है ना? सच बोल रहा हूं, सच बोल रहा हूं, झूठ तो नहीं बोल रहा हूं? ये बताओ, सच बोल रहा हूं ना? सच बोल रहा हूं ना? सच बोल रहा हूं ना? फुटबॉल बनने के लिए क्या करें? फुटबॉलर बनने के लिए आप फुटबॉलर बनने के लिए फुटबॉल खेलिए, या अगर हम एक सबसे सिंपल तरीका बताएं तो फुटबॉलर बनना है आपको तो क्रिकेट खेलिए, आपको फुटबॉलर बनना है तो क्रिकेट खेलिए। अब देखो क्या होता है बच्चों, जब कभी किसी कंडक्टिंग सॉल्यूशन में या जब कभी किसी लिक्विड में करंट फ्लो करवाया जाता है तो वहां पर ढेर सारे इतने नहीं नहीं इतने नहीं एक इतने एक मिनट इतने इतने थोड़े और थोड़े से और ज्यादा उफ, इतने ज्यादा, जब कभी किसी कंडक्टर में करंट फ्लो होता है तो इतने ज्यादा चेंजेस होते हैं। कौन से? केमिकल चेंजेस। तो बहुत सारे केमिकल चेंजेस होते हैं, और ये केमिकल चेंजेस क्यों हो रहे हैं? तो ये केमिकल चेंजेस हो रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो के कारण, Electric Current के कारण। ये सारे केमिकल चेंजेस Electric Current के कारण हो रहे हैं, और इस वजह से, इस वजह से कहा जाता है chemical effect of electric current, यानी Electric Current के फ्लो होने के कारण जो केमिकल चेंजेस होते हैं उस पूरे सेंटेंस को या इस पूरे वाक्य को कहा जाता है chemical effect of electric current, यानी जो आपके चैप्टर का नाम है। तो आप व्हाट इज डिस्टिल्ड वाटर, यानी purest form of water, pure water. अब बताओ आप अपने चैप्टर का मतलब समझे? आप अपने चैप्टर का मतलब समझे? आपके चैप्टर का नाम है chemical effect of electric current. इसका मतलब जब कभी भी किसी सॉल्यूशन में करंट फ्लो होगा तो उस करंट के फ्लो होने के कारण उस सॉल्यूशन में कुछ केमिकल चेंजेस होंगे, और इसे ही कहा जाता है chemical effect of electric current. तो आपको अपने इस चैप्टर का जो नाम है इसका मतलब समझ में आया?
चैप्टर का नाम समझ में आ गया। Okay guys, okay guys, okay guys, okay okay, thank you, thank you, thank you guys, thank you, समझ में आ गया आपको, thank you, okay okay, great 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 great, समझ में आ गया, समझ में आ गया। प्रियंका ओके, इट्स ओके बेटा। चलो ये हो गया, समझ में आ गया। अब जैसे कौन कौन से चेंजेस होते हैं, जैसे bubble of a gas formed on the electrodes. अब इलेक्ट्रोड्स क्या होते हैं, तो इलेक्ट्रोड्स वो मटेरियल होते हैं, इलेक्ट्रोड्स वो मटेरियल होते हैं जो कि क्या करते हैं, एक सॉलिड से लिक्विड को कनेक्ट करते हैं, यानी इन्हें हम कहेंगे, इन्हें हम इलेक्ट्रोड्स कहते हैं, जो कि क्या करते हैं, करंट का फ्लो करवाते हैं सॉलिड टू लिक्विड, इन्हें कहा जाता है इलेक्ट्रोड्स। इलेक्ट्रोड्स यानी ऐसे मटेरियल या ऐसे वो सब्सटेंस जो कि सॉलिड से लिक्विड में करंट का फ्लो करवाते हैं। सॉलिड से लिक्विड में करंट का फ्लो करवाते हैं उन्हें हम कहते हैं इलेक्ट्रोड्स। और जब कभी भी करंट फ्लो होता है किसी लिक्विड सॉल्यूशन में तो वहां पर बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं, जैसे कुछ चेंजेस हैं बबल का फॉर्मेशन, यानी इलेक्ट्रोड्स पर बबल का फॉर्मेशन होता है, और वो इसलिए होता है क्योंकि जो आपका वाटर है वो टूट रहा है, जो हाइड्रोजन है वो, वाटर क्या होता है, एच टू ओ, तो वाटर आपका टूटता है, वाटर आपका टूटता है किसमें, हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन में। वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस करवाया जाता है, जब वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस करवाया जाता है तो वाटर टूटता है हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में, और इन इलेक्ट्रॉन्स पर बबल्स के फॉर्म में गैसेस बाहर निकलती हैं, बबल्स के फॉर्म में गैसेस बाहर निकलती हैं, ठीक है। तो ये होता है केमिकल चेंज। इसके अलावा क्या होता है, आप एक सिंपल सा आलू रखिए, आलू काटियो, आलू काट लो आप, ये आलू है, पोटैटो, आलू है पोटैटो, आलू आपने काट लिया। अब इस आलू में आपने क्या किया है, दो वायर्स लगा दिए हैं, दो वायर्स लगा दिए हैं, और इन दोनों वायर्स को आपने कनेक्ट कर दिया है एक बैटरी से। दो वायर्स लगा दिए, दोनों वायर्स को आपने बैटरी से कनेक्ट कर दिया, और आप देखेंगे कि इस वायर में करंट फ्लो हो रहा है, क्योंकि आलू is a conductor of, conductor of electricity because the presence of, because of presence of starch. आलू में स्टार्च प्रेजेंट होता है और इसी वजह से वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। और जब हम करंट को फ्लो करवाएंगे आलू में, कुछ समय तक हम छोड़ देंगे, कुछ समय बाद अगर हम देखेंगे, कुछ समय बाद अगर हम देखेंगे तो आलू में एक जो स्पॉट है वो ग्रीन हो जाएगा, एक जो स्पॉट है वो ग्रीन हो जाएगा। और आप मुझे बताइए, बहुत प्यारा सवाल है कि पॉजिटिव टर्मिनल वाला स्पॉट ग्रीन होगा या नेगेटिव टर्मिनल वाला? पॉजिटिव टर्मिनल वाला या नेगेटिव टर्मिनल वाला? ये चैप्टर पढ़ना बिल्कुल जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है। बताइए, पॉजिटिव टर्मिनल वाला या नेगेटिव टर्मिनल वाला?
पॉजिटिव टर्मिनल वाला ग्रीन हो जाता है। यानी अगर आपको नहीं पता है कि एक बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल कौन सा है, नेगेटिव टर्मिनल कौन सा है, तो आप इस एक्सपेरिमेंट से पता लगा सकते हैं कि बैटरी का पॉजिटिव कौन सा है, नेगेटिव कौन सा है। कैसे? आप उस बैटरी से दो वायर निकालिए, आलू में गाड़ दीजिए और जो वाला एंड आपका ग्रीन हो जाएगा आलू का वो पॉजिटिव टर्मिनल है और दूसरा वाला नेगेटिव हो जाएगा। तन्वी कह रही है एलईडी क्या होता है। अब बच्चों क्या होता है, सिंपल सा एक फंडा है कि यहां पर जो करंट फ्लो हो रहा है वो बहुत कम है, जो करंट है वो बहुत कम है, करंट की वैल्यू बहुत कम फ्लो हो रही है क्योंकि यहां पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स बहुत कम है, करंट की वैल्यू बहुत कम है। तो अगर हम एक बड़ा सा बल्ब यूज करते हैं, अगर हम एक बड़ा वाला बल्ब यूज करते हैं तो उस बड़े से बल्ब को जलाने के लिए ज्यादा करंट चाहिए होता है और इतना करंट यहां पर फ्लो हो नहीं रहा है। तो हम क्या करेंगे, एक छोटा सा बल्ब यूज करते हैं, एक छोटा सा बल्ब जो कि, जो कि बहुत कम वैल्यू पर भी, यानी जो बहुत कम करंट पर भी क्या करे, जलने लगे। एक ऐसा बल्ब, एक ऐसा बल्ब जिसे लाइट एमिटिंग डायोड कहा जाता है, एलईडी का full form light emitting diode, और उसका इस्तेमाल हम इसलिए करते हैं क्योंकि वो कम करंट होने पर भी जलने लगता है, यानी अगर करंट की वैल्यू कम होगी तो भी ये ग्लो करेगा, पर ये वाला ग्लो नहीं करेगा। पर इसका मतलब ये तो है नहीं कि करंट नहीं फ्लो रहा है, करंट फ्लो रहा है पर करंट की वैल्यू कम है, इस वजह से बड़ा वाला बल्ब ग्लो नहीं करेगा और आपका एलईडी ग्लो करने लगेगा। इसीलिए जब कभी भी कोई एक्सपेरिमेंट किया जाता है तो वहां पर हम ट्राई करते हैं कि एलईडी बल्ब का इस्तेमाल किया जाए, है ना। हाँ बिल्कुल होता है गायत्री बेटा, वो जो आपको दिखाते हैं ना उसमें हो जाता है, वो जो दिखा रहे हैं ना कि आलू से मोबाइल चार्ज होता है, बट इतना नहीं हो पाता है, चार्ज नहीं हो पाता है, करंट फ्लो होता है, बिल्कुल बात है कि करंट फ्लो होता है, बट वो करंट बहुत कम होता है, इतना ज्यादा नहीं होता कि आपका फोन चार्ज कर दे या फिर एसी चलाने लगो, नहीं तो आप में से बहुत से चालाक लोग होंगे वो क्या करेंगे, आप में से बहुत से चालाक लोग होंगे वो क्या करेंगे, जाएंगे और मंडी से आलू खरीद लाएंगे, कहेंगे मम्मी इलेक्ट्रिक मीटर हटवा दो, आज आलोक सर ने पढ़ाया है, आज आलोक सर ने बताया है कि मम्मी आज से आलू से हम लोग बिजली जलाएंगे। तो मम्मी के सामने ऐसा मत कहना वरना मम्मी के फ्लाइंग चप्पल आएंगी और हमारी जो बेइज्जती है वो अलग होगी, आप लोगों का जो होगा वो तो होगा ही, हमारा भी हो जाएगा। तो ये मत करना वरना आप सारे तार वार फेंक दो निकाल के और जाके आलू खरीद लाओ और फिर आलू से बिजली जलाने लगो और फिर घर में ना तार भी गया, बिजली भी नहीं जलेगी, आलू खराब, डबल कुटाई हो जाएगी। तो डबल पिटाई हो जाएगी। तो मैं नहीं चाहता कि आप लोग डबल पिटाई करें और हमारी इंसल्ट करवाएं, तो ऐसा ना करिएगा, है ना। बिजली बचाओ आंदोलन आलू से नहीं बचेगा, बिजली बचाओ मतलब जब जरूरत नहीं तो बंद कर दो। एलईडी का फुल फॉर्म बता दो भैया एक बार, एलईडी का फुल फॉर्म बता दो।
एलईडी का फुल फॉर्म बता दो, कोई बता दो। तो यहाँ पर दूसरा केमिकल चेंज क्या हो गया? कलर चेंज हो गया। वहाँ पर क्या हो रहा था? बबल्स फॉर्मेशन हो रहा था, फिर कलर चेंज हो रहा था। इसके अलावा आप देखेंगे तो एक मेटल का दूसरे मेटल पर डिपोजिशन हो जाएगा, एक मेटल का दूसरे मेटल पर डिपोजिशन हो जाएगा। फुल फॉर्म एलईडी क्या होता है? लाइट एमिटिंग डायोड होता है। लिख देता हूँ भाई, इतना घबराइए मत, परेशान मत होइए। Light emitting diode, light emitting diode. अब एक और केमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं, एक और केमिकल चेंजेस, वो क्या है बच्चों? तो देखो इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग में क्या होता है? एक मेटल का दूसरे मेटल पर क्या होता है, एक सॉरी हाँ ये भी केमिकल चेंज ही है, एक मेटल का दूसरे मेटल पर लेयरिंग चढ़ाना। जैसे आप देख सकते थे यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक मेटल की रॉड है और यहाँ पर हमारे पास एक गोल्ड है, यानी एक सोने की रॉड है। तो हमने क्या किया, इस करंट फ्लो करवाया, तो करंट फ्लो होने की वजह से ये जो गोल्ड का जो रॉड है उसकी कुछ परत आकर इस मेटल के रॉड पर चिपक गई। तो अब इस मेटल के रॉड पर एक लोहे, वो सोने की परत जम गई, जम गई है, सोने की परत आकर चिपक गई है, जिसे कहा जाता है डिपोजिशन ऑफ मेटल। और यह भी एक केमिकल चेंज है। अब इसे हम डिटेल में पढ़ेंगे, अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि हमारा अगला टॉपिक ही यही है, ठीक है। अब चलो जो भी केमिकल चेंजेस हुए हैं भैया समझ में आया कि नहीं? केमिकल चेंज का मतलब क्या है, chemical effect of electric current का मतलब क्या है? Distil water means pure water. Sir pencil से इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर सकते हैं, पेंसिल से इलेक्ट्रोप्लेटिंग, पेंसिल से, पेंसिल में करंट फ्लो होता है, बिल्कुल करंट फ्लो होता है, आप करवा सकते हो। सर सबसे भारी गैस कौन सी है? वो वाली। समझ में आ गया? यस सर बिल्कुल। इलेक्ट्रोप्लेटिंग अभी करेंगे ना, समझ गए, एकदम उत्तम तरीके से समझ गए। अब भैया समझ तो गए, पर मैडम को ये नहीं चाहिए, मैडम को ये नहीं चाहिए, स्कूल वाली मैडम को क्या चाहिए? स्कूल वाली मैडम को रिटर्न आंसर चाहिए। स्कूल वाली मैडम को रिटर्न आंसर चाहिए, तो मैडम को आंसर देना है, मैडम को आंसर देखना है क्या? अच्छा आपको असाइनमेंट मिला था इसका, क्या बात है, असाइनमेंट मिला था तो आपको बहुत अच्छे समझ में आया। बताओ मैडम को आंसर देना है, मैडम को उनके शब्दों में, ये मैडम को आंसर देना, ये यप बिल्कुल सर, यल बिल्कुल सर बिल्कुल। तो लो आपकी मैडम के लिए भी हमने कुछ व्यवस्था की है। क्या व्यवस्था की है देखो, the passage of an electric current through a conducting solution causes chemical changes. यानी जब किसी कंडक्टिंग सॉल्यूशन से करंट पास होता है तो वहाँ पर केमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं। सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, धन्यवाद, आप बहुत अच्छा पढ़ते हो इसलिए आपको समझ में आता है। अगर आप अच्छा पढ़ोगे, आपका वेट कितना है, बहुत थोड़ा लिंक से हटके सवाल है यार, हम्म बहुत टफ क्वेश्चन। सर आपका वेट, मेरा फुट वेट है 74 केजी, मेरा वेट है 74 केजी। सर सर आप तो बड़े मजाकिया हो, मियाँ मजाकिया बनना पड़ता है, क्या करें जमाने की मार से बचने के लिए। The passage of an electric current through a conducting solution causes chemical changes, यानी जब कभी किसी सॉल्यूशन से करंट पास होता है तो वहां पर केमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं और इसी चीज को कहा जाता है chemical effect of electric current. ठीक है, दूसरा, as a result bubbles of a gas may be formed on the electrodes. अब केमिकल चेंज हो रहा है तो उस केमिकल चेंज के रूप में हो सकता है आपको बबल्स फॉर्म होते हुए दिखाई दे जाएं। इसके अलावा हो सकता है आपको कोई मेटल आकर डिपॉजिट हो जाए इलेक्ट्रोड पर, हो सकता है आपको सॉल्यूशन का कलर चेंज होता हुआ दिखाई दे, यानी ये कुछ चेंजेस हो सकते हैं। And the reaction would depend on what solution and electrodes are used. अब जो रिएक्शन है अलग-अलग इलेक्ट्रोड्स के लिए, अलग-अलग सॉल्यूशन के लिए जो रिएक्शन है वो अलग-अलग होंगी। वो डिपेंड करेगा कि आप किस टाइप का सॉल्यूशन इस्तेमाल कर रहे हैं, किस टाइप का इलेक्ट्रोड इस्तेमाल कर रहे हैं। These are some of the chemical effects of electric current, और ये आपके कुछ electric current के chemical effect होते हैं। तो अब आपका जो चैप्टर था वो आप लोगों ने समझ लिया, ठीक है। आलोक सक्सेना बेटा बबल किसने इन्वेंट किया था? तो ये आ, अगर हम देखें तो बहुत कुछ बहुत बड़ा घटना नहीं है, बहुत छोटी-छोटी है, तो ये चीजें आ, ध्यान नहीं दी जाती हैं कि भैया किसने किया, किसी साइंटिस्ट ने कर लिया। कुछ जो बहुत बड़ी घटनाएं हैं ना, उनके पीछे किसका हाथ है ये पता लगाया जाता है, ठीक है। भैया ये उल्टे सीधे सवाल कर रहे हैं बच्चे लोग, कह रहे हैं सर इंसानों का इलेक्ट्रोलिसिस करवा दो, क्या कुछ नहीं बचेगा? ऐसे खुराफाती सवाल नहीं आने चाहिए दिमाग में, ऐसे खुराफाती दिमाग वाले बच्चे नहीं, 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 ये सवाल नहीं चलेगा, ये सवाल नहीं चलेगा। मेरी हाइट है 174 सेंटीमीटर, 75 कम बोल दिया मैंने तो। अब देखो इलेक्ट्रोप्लेटिंग, कोई बताएगा मुझे इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होता है? हाँ थंबनेल में लाइट लिखा है पर मैं आपको पढ़ा रहा हूं chemical effect of electric current, ठीक है। आप कहां से हो? मैं अपने घर से हूं, मैं अपने घर से हूं। चलो जल्दी से बताओ chemical effect of electric current क्या होता है? Chemical effect of electric current हो गया, डन। अब बताओ इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होती है? इलेक्ट्रोप्लेटिंग जल्दी से। हाँ बिल्कुल होता है chemical effect of electric current solid में। यार ये आलू तो सॉलिड ही था ना, आलू तो सॉलिड था ना, उसमें हो तो रहा है, होता है, होता है। जल्दी से बताओ सर, chemical effect सॉलिड में होता है, होता है बेटा आलू solid. The deposition of one metal to another, the, the deposition of one metal to another, ठीक है, वही बिल्कुल सही बात है। एक मेटल का दूसरे मेटल पर डिपोजिशन क्यों किया जाता है, सवाल है क्यों? तो देखो हमारे पास दो मेटल हैं, ठीक है बच्चों। देखो करते क्यों हैं, रीजन देख लो। एक, दो, हमारे पास एक मेटल है क्या, आयरन, और एक है गोल्ड। हमारे पास एक आयरन है, एक गोल्ड है, या हम कहें गोल्ड की जगह अगर हम क्रोमियम ले लें तो ठीक रहेगा। हम ले लेते हैं क्रोमियम, हम क्रोमियम ले लेते हैं और आयरन ले लेते हैं। अब चलियो, अब चलो हम क्या करते हैं, इन सब की थोड़ी स्ट्रेंथ लिखते हैं। इसकी स्ट्रेंथ लिखते हैं कि इसकी स्ट्रेंथ क्या है। आयरन का प्लस पॉइंट क्या है, आयरन के बारे में पॉजिटिव पॉइंट क्या है। तो पहला, ये इजीली अवेलेबल है, इजीली अवेलेबल है। दूसरा, ये स्ट्रॉन्ग है, यानी इसकी स्ट्रेंथ अच्छी है, खासी है, इसकी स्ट्रेंथ ज्यादा है। तीसरा, ये चीप है, सस्ता है। ये हो गया इसका पॉजिटिव पॉइंट, ठीक है। अब आयरन के बारे में नेगेटिव पॉइंट क्या होता है बच्चों, कि इसमें क्या होता है, ये शाइन नहीं करता है, शाइन नहीं करता है, शाइनिंग नहीं करता है। दूसरा, कोरोड हो जाता है, ड्यूरेबल ज्यादा नहीं है। ये होगा इसके नेगेटिव पॉइंट, ठीक है। ये इसके नेगेटिव पॉइंट हो गया। अच्छा, क्रोमियम के बारे में कुछ पॉजिटिव बातें बताओ। क्रोमियम ये क्या होता है, ये रस्ट फ्री होता है, यानी इस पे जंक नहीं लगता है। दूसरा, इस ये बहुत ही शाइनी होता है, यानी चमकीला होता है, चमकीला होता है। तीसरा, ये स्क्रैच प्रूफ होता है, स्क्रैच प्रूफ होता है। ये फिर रस्ट फ्री होता है, फिर ये लॉन्ग लास्टिंग होता है, या हम कहें ड्यूरेबल होता है। तो ये कुछ क्रोमियम की प्रॉपर्टी है। अगर इसके बारे में नेगेटिव देखें हम तो भैया ये महँगा होता है, ये क्या होता है, कॉस्टली, ठीक है, ये कॉस्टली होता है, एक्सपेंसिव होता है। अब देखो, अब देखो क्या हो रहा है बच्चों, हम लोग कौन हैं, हम लोग कौन हैं, हम लोग कौन हैं, हम लोग हैं जुगाड़ू। हम लोग जुगाड़ू हैं, हम क्या करते हैं, जुगाड़ कर लेते हैं। हम कहते हैं अपने बजट में भैया पांच रुपए में बजट है, पांच रुपए में तुमको हम सोने का बिस्किट खिलाएँगे, है ना, पांच रुपए में तुमको सोने का बिस्किट खिलाएँगे। हम लोग जुगाड़ू इंसान है तो हम लोग जुगाड़ कर लेते हैं। अब जुगाड़ करने का मतलब क्या है, तो आप लोगों को मैंने कह तो दिया था कि क्रोमियम का तुमको हम देंगे गिफ्ट, अगर तुम लोग क्लास में पढ़ाई करोगे, अच्छे से टॉप करोगे तो क्रोमियम का गिफ्ट करेंगे। पर भाई बजट तो इतना है ही नहीं, पैसा तो है नहीं, तो हमने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को थोड़ा सा फिरकी दिया जाए, थोड़ा सा आपके मजे लिए जाए, हल्का सा बेवकूफ बना दिया जाए, ठीक है, बेवकूफ बना दिया जाए आपको, है ना। डाउट्स अभी लेंगे, अभी समझा दो एक बार आपको। तो आपको क्या कर रहे हैं, हल्का सा बेवकूफ बना रहे हैं और आपको हम आयरन की चीज दे रहे हैं, बट आपको लग रहा है क्रोमियम का। क्यों? क्योंकि ये सारी प्रॉपर्टीज हैं। और फिर मैंने क्या किया, ये वाली प्रॉपर्टीज इस पे चढ़ा दी, ये वाली प्रॉपर्टीज का यूज कर लिया, इसकी ये प्रॉपर्टी का यूज कर लिया और इसकी ये वाली प्रॉपर्टी का यूज कर लिया। यानी क्रोमियम के अंदर कुछ डिजायर्ड प्रॉपर्टीज थी, तो मैंने क्या किया, वो सारी प्रॉपर्टीज उठाई और उठा के मैंने आयरन में मिक्स कर दी, आयरन में मिला दी। अब आप लोग कहेंगे, आप लोग कहेंगे कि सर, सर आप ये जो क्रोमियम है इस पूरे का ही, पूरे क्रोमियम का ही आप प्रोडक्ट क्यों नहीं बना दे रहे हो, है ना। तो सवाल यह है कि सर पूरा प्रोडक्ट ही क्रोमियम का क्यों नहीं बनाया जा रहा है, बताओ पूरा प्रोडक्ट ही हम क्रोमियम का क्यों नहीं बना रहे हैं? बहुत महँगा है, बहुत महँगा है। जो साइकिल आपकी दस हजार की आ रही है वो तीस हजार की आने लगेगी। तीस हजार की साइकिल आएगी तो तीस हजार की साइकिल कौन खरीदेगा? कोई नहीं खरीदेगा। अभी आपकी जो साइकिल आती है वो कैसी होती है? चमकीली होती है, मस्त चमक रही है, उस पर कोई स्क्रैच नहीं लगता है। दस हजार में आ रही है क्योंकि वो आयरन की बनी है और उस आयरन के ऊपर हमने क्रोमियम की कुछ लेयर लगा दी है जिसकी वजह से कुछ डिजायर्ड प्रॉपर्टीज आ गई हैं। डिजायर्ड प्रॉपर्टीज आ गई हैं, यानी अगर हमें कुछ डिजायर्ड प्रॉपर्टी चाहिए होती है किसी मटेरियल की दूसरे पे, किसी सस्ते मटेरियल पर, तो हम इलेक्ट्रोप्लेटिंग से इस क्रोमियम की प्रॉपर्टीज या हम कहें लेयरिंग कर देंगे। तो अब देखो बच्चों क्या हो जाएगा, देखना जरा ध्यान से। ये जो आपका आयरन है ये तो ऐसा ही रहेगा, ये आयरन ऐसा ही रहेगा, बस क्या हो जाएगा, इसके ऊपर वाली जो परत है, इसके ऊपर वाली जो परत है वो किसकी बन जाएगी, इसके ऊपर वाली जो परत है वो हो जाएगी, इसके ऊपर वाली जो परत है वो क्रोमियम की बन जाएगी। यानी अंदर से तो वही आयरन ही है, पर बाहर से क्या बन गया है, वो क्रोमियम का बन गया है। तो ये मिक्स हो गया है, ये मिक्स्ड प्रोडक्ट है। बाहर से क्रोमियम, अंदर से आयरन, बाहर से क्रोमियम, अंदर से आयरन, और इसी चीज को कहा जाता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इसी चीज को कहा जाता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग, यानी किसी एक डिजायर्ड मटेरियल की एक दूसरे मटेरियल पर लेयरिंग चढ़ाना कहा जाता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। जैसे कि इस मेटल की रोड पर, रॉड पर इस गोल्ड का प्लेटिंग किया जा रहा था, तो ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहलाता है। समझ में आया? हाँ बेटा गायत्री, हर चीज महँगा हो गया है, हर चीज महँगा हो गया है। एटी एवरीवन कह रहे हैं Alok sir OP, Alok sir OP. नहीं eighty A one, Alok sir is not OP, आप सब लोग ओपी। तो ऐसा लिखो वी आर ओपी, आप सब, यानी आप सब में मैं भी आ जाऊँगा ना, तो we are OP, only Alok sir is not OP, we are, we यानी आप, प्लस मैं, वी आर ओपी, वी हम सब ओपी हैं, है ना, वी आर ओपी है ना। तो चलिए इलेक्ट्रोप्लेटिंग समझ में आया, इलेक्ट्रोप्लेटिंग समझ में आया क्या, इलेक्ट्रोप्लेटिंग समझ में आया, इलेक्ट्रोप्लेटिंग समझ में आया। अभी जैसे ही आपका टॉपिक खत्म होगा आपके डाउट्स क्लियर करेंगे, आपके डाउट्स क्लियर करेंगे। ये बताओ, the process of depositing a thin layer of any desired material over a undesired material or a cheap material is known as, by the means of electricity is known as electroplating. नहीं आया, फिर से बना समझाते हैं। चलो, ये क्या था, ये सस्ता था पर इसकी प्रॉपर्टीज अच्छी नहीं थी। हमें सस्ते रेट में अच्छी चीज चाहिए, हमें सस्ते रेट में अच्छी चीज चाहिए, तो हम क्या करते हैं, अच्छे वाले की लेयरिंग चढ़ा देते हैं सस्ते वाले पे। तो बाहर से तो देखने में बहुत सही लगता है, पर अंदर से तो क्या है, अंदर से तो वो आपका खराब ही है। इसे इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहा जाता है। अब आप लोगों ने सुना होगा नकली ज्वेलरी, नकली ज्वेलरी देखिए कभी, नकली ज्वेलरी, आर्टिफिशियल ज्वेलरी देखा है किसी ने? नकली वाली ज्वेलरी देखी, आर्टिफिशियल ज्वेलरी किसी ने देखी है? आर्टिफिशियल ज्वेलरी ऐसे ही बनाते हैं। हाँ, गणेश जोशी आर्टिफिशियल ज्वेलरी देखा है इन्होंने, आर्टिफिशियल ज्वेलरी देखा है ना। आर्टिफिशियल ज्वेलरी में क्या होता है, जाओगे कि अरे सोने की दुकान है, सोने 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 सोने, अरे ये तो सोने का दिख रहा है, सोने का दिख रहा है, भैया कितने का? दो सौ रुपए का। दो सौ रुपए का सोना आता है, इतना बड़ा गले में पहनने का वो हार है, दो सौ रुपए का आता है क्या? नहीं आता है, बहुत महँगा आता है, बहुत महँगा आता है। पर, पर हम लोग वो सस्ता वाला पहन लेंगे, ठीक है, सस्ता वाला पहन के काम चला लेंगे। लग तो वैसा ही रहा है, आपको थोड़ी पता है कि ये असली वाला है कि नकली वाला है, क्योंकि फेक है, सब कुछ फेक चल रहा है, सब कुछ फेक है आजकल, सब कुछ बनावटी है, सब कुछ दिखावटी है। तो क्या किया जाता है, उस नकली उसको बनाया जाता है किसी सस्ते मटेरियल से, सस्ते मेटल से, और उसके ऊपर सोने की परत जैसा होता है, पानी चढ़ा दिया जाता है हल्का सा, एक लेयरिंग चढ़ा दी जाती है, एक सोने की लेयरिंग चढ़ा दी जाती है, तो एकदम गोल्ड जैसा लगता है, बट है तो अंदर से वो नकली है ना। तो किसी अनडिजायर्ड मटेरियल पर, किसी अनडिजायर्ड मेटल पर किसी डिजायर्ड मेटल की लेयरिंग चढ़ाना, परत चढ़ाना इज नोन एज प्लेटिंग। कौन सा? इलेक्ट्रोप्लेटिंग। जैसे देखो, बहुत सिंपल से साधारण से शब्दों में आपको समझा रहे हैं, देखो इलेक्ट्रोप्लेटिंग समझाएँ भैया, ये हमारा फोन है, आप सभी के पास होगा फोन, ठीक है, ये हमारा फोन है, आप सभी के पास फोन होगा। अब ये फोन क्या है भैया, बहुत सही लग रहा है ये फोन, पर दिक्कत क्या है, इस फोन को छोड़ेंगे तो गिर के टूट जाएगा, है ना।
इसको छोड़ेंगे तो ये गिर के टूट जाएगा, गिर के टूट जाएगा तो लफड़ा हो जाएगा क्योंकि महँगा फोन है। अब फोन टूट जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। तो हमने क्या किया, हमने सोचा कि क्यों ना इस फोन के ऊपर कोई एक ऐसा कवर लगाया जाए जिससे कि ये जो फोन है गिरे तो टूटे ना, बच जाए, ठीक है, और इस पर स्क्रैच ना आए, स्क्रैच आने से भी बच जाए और ये ज्यादा समय तक फोन चले। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले दुकान पे गया, मैंने तो इसके आगे लगवाया ग्लास की, भैया एक ग्लास लगवा देना, लगा देना, अस्सी रुपए वाला लगाना, सौ वाला लगा दो पर बेहतर होना चाहिए, सौ वाला लगा दो पर अच्छा होना चाहिए। तो भैया ने आगे एक ग्लास लगा दिया, तो अब ये गिरेगा तो स्क्रीन नहीं टूटेगी। इसके पीछे क्या किया मैंने, एक पतली सी पॉलिथीन की लेयर चढ़वा ली, जिससे क्या होगा, इस पर स्क्रैच नहीं आएगा। तो मैंने इस पर एक लेयर चढ़वा ली, तो अब इस पर स्क्रैच नहीं आएगा, स्क्रैच प्रूफ हो गया। अब कभी ये नीचे गिरे, अब कभी ये नीचे गिरे तो इसको बचाने के लिए मैंने क्या किया, एक कवर लगा लिया। मैंने एक कवर लगा लिया, इसमें कवर लग गया। अब ये कवर क्या होगा, जब ये फोन नीचे गिरेगा तो बचा लेगा। तो इसका मतलब मैंने अपने फोन को चारों तरफ से लेयर से कवर कर दिया है, कवरिंग कर दी है, कवरिंग कर दी है, क्योंकि फोन पर कवरिंग चढ़ाना आसान था, पर एक मेटल के ऊपर दूसरे मेटल की कवरिंग करना, लेयरिंग चढ़ाना ये मुश्किल होता है। पर ये किया जाता है किसकी हेल्प से, इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से। ये जो चीज है ये की जाती है इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से, इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से की जाती है। इसीलिए इस प्रोसेस को कहा जाता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। यानी प्लेटिंग तो कर रहे हैं but with the help of electricity, तो this is known as electroplating. अब समझ में आया कि नहीं इलेक्ट्रोप्लेटिंग? देखो बताओ, The process of depositing a layer of any desired metal on another material by the means of electricity is called electroplating. समझ में आया कि नहीं इलेक्ट्रोप्लेटिंग? जल्दी से बताइए। क्रिस्टल क्लियर? तन्वी क्या नहीं है? क्रिस्टल क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है, सभी लोग कह रहे हैं क्रिस्टल क्लियर है। बताते हैं गैल्वेनाइजेशन बताते हैं। वाह, नहीं नहीं वाह, अच्छा सिला दिया प्यार का, अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का। वाह बच्चों वाह, आज आप लोगों ने मेरे प्यार का अच्छा सिला दिया। आप लोग कह रहे हैं सर अपना फोन गिरा दो, बहुत दुख हुआ मुझे ये सुन के, बहुत दुख हुआ मुझे सुन के। आप लोग कह रहे हो सर अपना फोन गिरा दो, मेरा फोन गिर जाएगा तो मैं क्या करूँगा, टूट जाएगा मेरा फोन, टूट जाएगा। नहीं बच्चों नहीं, गलत, वेरी गलत, वेरी गलत, वेरी गलत, very bad, very bad, not acceptable, acceptable नहीं है, गलत किया आप लोगों ने।
मैं नहीं गिराऊँगा, मैं नहीं गिराऊँगा। ओके, कंपनसेट कर रहे हो वी लव यू बोल के। नहीं नहीं, कंपनसेट कर रहे हो, बताओ, कह रहे हो वी लव यू बोल के, दिल पर चोट लग गई, दिल पर एकदम खरोंचे आ गई हैं, खरोंचे। वी लव यू बोल रहे हो, बताओ, मतलब कितने चालाक बच्चे हैं। पहले तो सर को बुरा लगवा दिया और आप बोल रहे हैं we love you sir, we love you sir, we love you sir, we love you sir. वाह, जैसे सर तो मान जाएँगे। We love you sir, okay very nice teacher, we love you sir, we love you sir. Love you बोलने से थोड़ी मान जाऊँगा मैं। बहुत गलत हुआ है, बहुत गलत हुआ है, सॉरी, इट्स ओके, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मेरी एज है 24। जैसे chromium plating is done on many objects such as car parts, bath tub, kitchen gas burner, bicycle handles, wheel rims and many others, क्योंकि क्रोमियम के अंदर वो डिजायर्ड प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमें चाहिए होती हैं, पर क्रोमियम महँगा होता है, इसीलिए हम क्रोमियम से पूरा प्रोडक्ट नहीं बना सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, क्रोमियम की बस लेयरिंग चढ़ा देते हैं। क्रोमियम की बस हम लेयरिंग चढ़ा देते हैं, जिससे कि हमारा प्रोडक्ट कैसा चमकीला दिखता है, स्ट्रांग दिखता है, मजबूत दिखता है, स्क्रैच फ्री हो जाता है और हमारी जो जरूरत होती है वो कम पैसों में ही पूरी हो जाती है। कम पैसों में ही हमारी जो जरूरत है पूरी हो जाती है और इस प्रोसेस को कहा जाता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। ठीक है, समझ में आ गया इलेक्ट्रोप्लेटिंग। चलिए, अगर अब आप लोगों के कोई डाउट्स हैं तो वो मुझे बता दीजिएगा, पर उससे पहले ये देख लो। Chromium has a shiny appearance, it does not corrode and it resist scratch. यानी ये शाइनी अपीयरेंस होता है इसके अंदर, ये कोरोड नहीं करता है, ये स्क्रैच को रेजिस्ट करता है। पर chromium is expensive and it may not be economical to make whole object out of chromium. और ये इकोनॉमिकल नहीं होता है कि हम पूरा ही ऑब्जेक्ट क्रोमियम से बनाएँ। ठीक है, So the object is made from a cheaper metal and only a coating of chromium over it is deposited. यानी हम मटेरियल को एक सस्ते मटेरियल से बनाते हैं और उसके ऊपर सिर्फ क्रोमियम की प्लेटिंग कर दी जाती है, जिसे कहा जाता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। समझ में आ गया? गैल्वेनाइजेशन क्या होता है? What is galvanisation? गैल्वेनाइजेशन कौन बताएगा? कोरोडन का, कोरोड का मतलब बेटा जंक लगना, जंक लगना। नहीं नहीं, किसी भी मटेरियल पे इलेक्ट्रोप्लेटिंग नहीं कर सकते बेटा। I am your best friend Prateek. आ, प्रतीक आपका डाउट चला गया, आपने बस बेस्ट फ्रेंड बोला था, मैं इसके बाद नहीं देख पाया, बता दो क्या बोल रहे हो।
सर बच्चे कह रहे हैं सर गिरा दो प्रैक्टिकल अच्छे से होगा। बच्चे कह रहे हैं सर गिरा दो प्रैक्टिकल अच्छे से होगा। बच्चे कह रहे हैं सर गिरा दो प्रैक्टिकल अच्छे से होगा, गिरा दो प्रैक्टिकल अच्छे से होगा। ठीक है, चलो भैया आप लोगों का प्यार है, आप लोगों के प्यार की वजह से हम गिरा दे रहे हैं। अब आप लोगों से प्यार करते हैं, क्या करें, प्यार में इंसान क्या क्या करता है। देखो भैया ये रहा आपका, ये रहा फोन, गिरा रहे हैं, ये रहा फोन, देखो दिख रहा है ना, ये देखो गिर गया। बस खुश, अब तो खुश हो ना, खुश हो। चलो गैल्वेनाइजेशन क्या होता है? गिरा दिया आप तो, अब क्या नहीं नहीं, अब नहीं नहीं नहीं, अभी आपने बोला तो गिरा दिया भाई, गिरा दिया। नहीं सर, नो सर, नहीं हो गया अब तो, अब तो गिर गया। Process of depositing a zinc over iron, बिल्कुल सही बात है। ये बच्चों एक आयरन की रॉड है, आयरन रॉड है, और हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से आयरन के ऊपर क्रोमियम की परत लगा रहे हैं, है ना। हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से आयरन के ऊपर क्रोमियम की परत चढ़ा रहे हैं। हमने इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से आयरन के ऊपर, सॉरी क्रोमियम नहीं, जिंक, इट्स जिंक। हमने क्या किया, इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से इस आयरन के ऊपर जिंक की लेयर चढ़ा दी। ये बाहर क्या है, जिंक, जिंक की हमने लेयर चढ़ा दी, या हम कहें जिंक की हमने कोटिंग कर दी। तो coating of zinc over iron is known as, is known as galvanization. Galvanization का मतलब है, आप कह सकते हो coating of zinc on iron is known as, known as galvanization. Coating of zinc over iron is known as galvanization. ठीक है, जो गाड़ियों पे होता है। अब ये क्या होता है बच्चों, गैल्वेनाइजेशन। अब ऐसा इसलिए किया जाता है कि आपने बत-, मानो एक ब्रिज बनाया, बहुत बड़ा ब्रिज। अब कल को आप लोग क्या हो गए, एक बड़े से सिविल इंजीनियर बन गए। अब आप लोगों ने ब्रिज बनाया, अब ब्रिज बनाया तो बच्चों क्या है, आयरन का ब्रिज है, जंग लग जाएगा, टूट जाएगा, टूट जाएगा, ठीक है, टूट जाएगा तो क्या होगा, नुकसान हो जाएगा। तो आपने क्या किया, उस ब्रिज को ड्यूरेबल बनाने के लिए आयरन के ऊपर जिंक की लेयर चढ़ा दी, क्योंकि जिंक जो है उसमें जंक नहीं लगेगा, वो ज्यादा समय तक चल सकता है, तो आपका ब्रिज ज्यादा समय तक चलेगा और इस वजह से आप उस ब्रिज पर ज्यादा मस्ती कर सकते हो। ठीक है, आप ज्यादा मस्ती कर सकते हो। तो जिंक की आयरन के ऊपर लेयरिंग करना कहलाता है गैल्वेनाइजेशन। और इसी के साथ आपका ये जो चैप्टर है वो खत्म होता है। अगर कोई डाउट है तो पूछ लीजिए, अगर कोई डाउट आ रहा है तो पूछ लीजिए, ठीक है। How colour get change, because chemical change होता है ना बच्चों। क्या होता है, कोई ऐसा केमिकल बन जाता है, क्योंकि आपने देखा होगा अलग-अलग कलर के, अलग-अलग केमिकल्स के जो कलर होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। आपने ब्लू विट्रॉल, व्हाइट विट्रॉल ये सब देखा होगा, किसी का कलर नीला, किसी का सफेद, किसी का काला होता है। तो जब केमिकल्स बनते हैं अलग-अलग, जब केमिकल्स बनते हैं अलग-अलग, तो उसकी वजह से क्या होता है, अलग-अलग कलर देखने को मिलता है। फोन वापस मैंने उठा लिया है आप सभी के कहने पर, ठीक है। और कोई डाउट आ रहा है? सर जी आपकी शादी हुई नहीं हुई? इंसुलेटर क्या होता है? इंसुलेटर का मतलब ऐसे मटेरियल जिसमें करंट फ्लो नहीं हो सकता है, उसे हम कहते हैं इंसुलेटर, क्योंकि उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, ठीक है। धीरे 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 बहुत तेजी से कर रहे हो, बहुत तेजी से कर रहे हो, बहुत तेजी से डाउट आ रहे हैं आपके। इलेक्ट्रोड्स क्यों यूज करते हैं? इलेक्ट्रोड्स का काम होता है सॉलिड से लिक्विड में इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करवाना। इलेक्ट्रोड्स का काम होता है सॉलिड से लिक्विड में इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करवाना, ठीक है। भाई बहुत तेजी से कमेंट कर रहे हो, कुछ तो ऐसे ही बिना मतलब के कमेंट हैं। What is ion? Ion बेटा आपको बताया था, यानी ऐसे एटम्स जिन पर कोई पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज आ जाए, ऐसे एटम जो कि डिसबैलेंस हो, बैलेंस कंडीशन में ना हो, यानी कोई एक एटम है उसमें से इलेक्ट्रॉन निकल जाए या उसके पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ जाए, तो वो आयन बन जाते हैं, ठीक है। समझ में आ गया? चलो चैप्टर क्लियर है, चैप्टर क्लियर है। अब अगला चैप्टर हम पढ़ेंगे कब? अगली क्लास में। अब इस क्लास में तो पढ़ेंगे नहीं, तो अगला चैप्टर हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक करना क्या है? तब तक पढ़ना है, अपना ख्याल रखना है, मुस्कुराते रहना है और लोगों को, लोगों को क्या करना है? खुश रखना है, ठीक है, ठीक है। अब आप लोग कह रहे हैं गाना गाने को, गाना गाने को कह रहे हैं, तो गाना गा दें क्या? चलो गाना गाना है, ठीक है, गाना गाना देते हैं। गाना याद आ रहा है, कौन सा गाना, कौन सा गाना, कौन सा गाना? चलो एक गाना सुनाते हैं।
गाना गाते हैं, क्या है गाना? सजा दो घर को गुलशन सा, मेरे सरकार आए हैं, लगे कुटिया भी दुल्हन सी, मेरे सरकार आए हैं। ठीक है, तो गाना सुना दिया। अब मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए। Tata, bye bye and thank you. अरे जाओ, बाय बाय हो गया, अब जाओ कुछ खाओ पियो, एंजॉय करो यार, मस्ती करो, और अगली क्लास में टाइम पर आना, और हाँ Revision करना ना भूलना। चलो बाय बाय। अरे अभी भी यहीं पर हो, जाओ जाओ जाओ, जाके अब कुछ खाओ। बाय बाय, मजे करो।